हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 9th Biology के चैप्टर tissues का एक और अमेजिंग टॉपिक, और वो अमेजिंग टॉपिक है फ्लूइड Connective Tissue. जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रीवियस सेशन से हमने last type of animal tissues को पढ़ना शुरू कर दिया था, मतलब कि पिछले लेक्चर से हमने Connective Tissues को पढ़ना स्टार्ट कर दिया था। इनफैक्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने Connective Tissues का एक मेजर पार्ट कवर कर लिया था, जैसे कि Connective Tissues के जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो मैंने आपको समझा दिए थे, टाइप्स ऑफ Connective Tissues मैंने आपको पढ़ा दिए थे। तो पिछले लेक्चर में हम ऑलमोस्ट सारे ही टाइप्स को, अ, कवर कर चुके हैं, बस एक आखिरी टाइप रह गया है Connective Tissue का, that is fluid connective tissue, जो मैं पढ़ाऊंगी आपको आज के इस सेशन में। तो बस यही है हमारे आज के इस सेशन का टारगेट। होपफुली आप सभी को समझ में आया होगा। तो अब एक काम करते हैं ना, अपने इसी टारगेट को अचीव करने के लिए आइए करते हैं अपने सेशन की शुरुआत। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccesspathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से हम शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन जहां पर हम पढ़ेंगे और समझेंगे फ्लूइड Connective Tissue को। ठीक है, चलो फिर आ जाओ फटाफट से आज के सेशन की कहानी को हम शुरू करते हैं। अच्छा, इससे पहले कि मैं आपको फ्लूइड Connective Tissue पढ़ाना शुरू करूं, बेटा पिछले लेक्चर में जो मैंने आपको टाइप्स ऑफ Connective Tissues बताए थे ना, उनका मैं आपको एक क्विक रिकैप दे देती हूँ ताकि आप आज के लेक्चर की कहानी को पिछले लेक्चर की कहानी से रिलेट कर पाओ, लिंक बना पाओ। ठीक है, आ जाओ यहाँ देखो। तो जब भी हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ Connective Tissues की बेटा, तो हमारे सामने ये तीन कैटेगरीज आती हैं, या आप ऐसा भी बोल सकते हो कि जो Connective Tissues होते हैं ना, उनको हम ब्रॉडली डिवाइड कर देते हैं तीन कैटेगरीज में। एक कैटेगरी बनती है लूज Connective Tissue की। बेटा Connective Tissue को यहाँ पर मैंने शॉर्ट में लिख दिया है सीटी, ठीक है। तो एक कैटेगरी बन जाती है लूज Connective Tissue की। दूसरी कैटेगरी होती है डेंस Connective Tissue की, और तीसरी कैटेगरी होती है स्पेशलाइज्ड Connective Tissue की, स्पेशलाइज्ड Connective Tissue. ठीक है, तो ब्रॉडली हम क्या करते हैं, Connective Tissues को इन तीन कैटेगरीज में उठा करके डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, जब हम बात करते हैं लूज Connective Tissues की बेटा, तो यहाँ पर आपको इस कैटेगरी में दो तरह के tissues देखने को मिलते हैं। एक होता है एरियोलर टिश्यू और एक होता है एडिपोज Connective Tissue. समझे मैंने क्या बोला? लूज Connective Tissues की कैटेगरी में आपको ये दो tissues पढ़ने होते हैं, एक होता है एरियोलर Connective Tissue और एक होता है एडिपोज Connective Tissue. तो ये दोनों ही क्या होते हैं बेटा? ये दोनों ही लूज Connective Tissues हैं। ओके, फिर जब हम बात करते हैं डेंस Connective Tissues की, तो बेटा जो डेंस Connective Tissues होते हैं ना, उनको हम फर्दर दो और कैटेगरीज में उठा करके डिवाइड कर देते हैं। तो एक कैटेगरी बन जाती है रेगुलर डेंस Connective Tissue की। डेंस Connective Tissue को यहाँ पर मैंने शॉर्ट में लिख दिया है डीसीटी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो और कैटेगरीज या दो और ग्रुप्स देखने को मिलेंगे। एक कैटेगरी बनती है रेगुलर डेंस Connective Tissue की और दूसरी बनती है इर्रेगुलर। भाई एक रेगुलर हो गई तो दूसरी क्या बन जाएगी? Irregular. Irregular dense connective tissue की कैटेगरी। अब देखो, क्योंकि आप क्लास नाइन्थ में हो ना, तो नाइन्थ में आपको इस कैटेगरी के बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ाया जाता है। मतलब जितना मैंने आपको पिछले लेक्चर में पढ़ा दिया है इसके बारे में, वो आपके लिए मोर देन इनफ है। इनफैक्ट जब आप क्लास इलेवेंथ में जाओगे ना, अगर आप Biology लेते हो तो इलेवेंथ में आपको ये सब चीज़ें एक बार फिर से पढ़ने को मिलेंगी। ऑफ कोर्स थोड़ा सा एडवांस लेवल पढ़ने को मिलेगा। तो इलेवेंथ में भी इस कैटेगरी के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ाया जाता है। तो जितना मैंने पढ़ा दिया है पिछले लेक्चर में वो आपके लिए मोर देन इनफ है, ठीक है। हम बात करते हैं रेगुलर Connective Tissues के, यू नो, इस कैटेगरी की। तो यहाँ पर आपको दो तरह के tissues देखने को मिलेंगे। एक tissues को हम बोलते हैं लिगामेंट्स और जो दूसरे tissues होते हैं, जो या जो दूसरा टिश्यू होता है वो होते हैं हमारे टेंडॉन्स, ठीक है। तो लिगामेंट्स एंड टेंडॉन्स ये दोनों क्या होते हैं? ये दोनों रेगुलर डेंस Connective Tissues हैं। I repeat, ligaments and tendons, बेटा ये दोनों tissues क्या हैं? ये दोनों रेगुलर डेंस Connective Tissues हैं, ठीक। फिर हम बात करते हैं जब स्पेशलाइज्ड Connective Tissues की, तो बेटा यहाँ पर भी आपको दो और कैटेगरीज देखने को मिलती हैं। एक कैटेगरी होती है स्केलेटल टिश्यू की और दूसरी होती है fluid Connective Tissue की। क्या बोल दिया मैंने? मैंने बस इतना ही बोला है कि जो स्पेशलाइज्ड Connective Tissues होते हैं ना, उन्हें फर्दर दो हम और ग्रुप्स में या कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं। एक कैटेगरी का नाम होता है स्केलेटल Connective Tissues और दूसरी का नाम होता है fluid Connective Tissues, जो आज हमें पढ़ना है।
जब हम बात करते हैं स्केलेटल Connective Tissues की, तो बेटा यहाँ पर आपको फर्दर दो और तरह के tissues देखने को मिलते हैं। कौन से दो? एक तो होती हैं हमारी हड्डियां, मतलब कि बोन्स, और दूसरा टिश्यू जो यहाँ पर आपको मिलेगा वो होगा कार्टिलेज। सब कुछ पढ़ा चुकी हूँ मैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, मतलब कि एरियोलर से लेकर के कार्टिलेज तक की पूरी कहानी हम पढ़ चुके हैं अपने प्रीवियस लेक्चर में। और इसीलिए मैंने कहा था कि Connective Tissue का जो मेजर पार्ट है वो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं अपने प्रीवियस लेक्चर में। बस एक आखिरी ये टाइप रह गया है Connective Tissue का जो आज हम पढ़ेंगे और पढ़ करके Connective Tissues को कंप्लीट कर लेंगे बेटा, फिनिश कर लेंगे, ठीक है। तो स्केलेटल Connective Tissues में आपको ये दो तरह के tissues देखने को मिलेंगे, बोन्स एंड कार्टिलेज। तो यहाँ तक की पूरी कहानी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ प्रीवियस लेक्चर में। तो जिस बच्चे ने Connective Tissues का पार्ट वन नहीं देखा है वो बच्चा जाकर के सबसे पहले क्या करेगा, इस सेशन को यहीं पर आप रोक दो, पॉज कर दो। इसके पहले क्या करो, जाकर के पिछला वाला लेक्चर लगाओ जहाँ पर मैंने एरियोलर से लेकर के कार्टिलेज तक की पूरी कहानी आपको समझाई है, सिखाई है। तो पहले वो वाला सेशन लगाओ, वो जब हो जाए उसके बाद में इस सेशन में आओ और फिर ये जो आखिरी टाइप है फ्लूइड Connective Tissue का, ये मेरे साथ आकर के पढ़ लो, ठीक है। अच्छा, एक दिमाग में आपके सवाल आ रहा होगा ना कि मैम ये जो फ्लूइड Connective Tissue है इसको भी आप चाहती तो प्रीवियस लेक्चर में ही समझा देती, मतलब एक ही सेशन में पूरा ये जो टॉपिक है ये हो जाता फिनिश, है ना। हाँ, मैं ऐसा कर तो सकती थी बट मुझे ऐसा मतलब मैं नहीं चाहती थी कि मैं ऐसा करूं। मैं कर सकती थी बट मुझे लगा कि नहीं, फ्लूइड Connective Tissues को आ, थोड़ा सा जो है ना आपको अलग हट के पढ़ाना चाहिए, क्योंकि उसका एक रीज़न है। रीज़न ये है बेटा कि जब आप नाइन्थ से निकल करके कहाँ जाओगे, क्लास टेंथ में जाओगे। मैं इलेवेंथ की बात नहीं कर रही हूँ, है ना, कि आप बोलोगे कि मैम हमें तो Biology लेना ही नहीं है इलेवेंथ में, है ना, तो हम क्यों मतलब पढ़ें, क्यों देखें। नहीं, मैं इलेवेंथ की बात ही नहीं कर रही हूँ, मैं तो बात कर रही हूँ टेंथ की। तो टेंथ में तो जो साइंस है बेटा वो तो तुम्हें पढ़नी पड़ेगी ना, वो तो कंपलसरी होगी पढ़ना। तो जब आप क्लास टेंथ में जाओगे ना, साइंस में आपको आ, मतलब Biology में, Biology में बेटा आपको फ्लूइड Connective Tissues के बारे में बहुत ज़्यादा पढ़ने को मिलेगा। क्लास टेंथ की बात हो रही है। अच्छा, यहाँ पर मैं एक चीज़ और ऐड कर देती हूँ कि जब हम बात करते हैं फ्लूइड Connective Tissues की, तो बेटा यहाँ पर आपको दो तरह के tissues देखने को मिलते हैं, ब्लड एंड लिम्फ।
ये और ऐड कर लो, ठीक है, ये और ऐड कर लो तो आपको पिक्चर जो है और भी ज़्यादा एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगी। मैंने क्या बोला कि फ्लूइड Connective Tissues जो है बेटा वो दो तरह के होते हैं, ब्लड एंड लिम्फ। आप ऐसा भी समझ सकते हो कि इस कैटेगरी में आपको दो tissues देखने को मिलते हैं, एक हो गया ब्लड और एक हो गया लिम्फ। तो जब आप टेंथ में जाओगे ना बेटा Biology में आपको ब्लड एंड लिम्फ के बारे में और भी ज़्यादा पढ़ने को मिलेगा। तो और भी ज़्यादा आप तभी पढ़ पाओगे जब आपको इनके जो बेसिक्स हैं वो पता होंगे। तो क्योंकि मुझे आपको टेंथ भी पढ़ानी है, टेंथ में जाकर के मुझे तुम्हें आ, जो ब्लड वैस्कुलर सिस्टम होता है अपना, अपनी बॉडी में जो लिम्फेटिक सिस्टम होता है वो पढ़ाना है मुझे, तो इसके लिए मैं चाहती हूँ कि नाइन्थ से ही मैं क्या करूँ, तुम्हें अच्छे से मतलब प्रिपेयर कर दूँ, ब्लड और लिम्फ के बारे में एकदम डिटेल में समझा दूँ, ताकि टेंथ में जा कर के ज़्यादा दिक्कत ना आए, है ना। क्योंकि बेटा ये जो लिम्फ वाला टॉपिक है ना, ये तो तुम समझ लो कि जिन बच्चों ने मुझसे नाइन टेंथ नहीं पढ़ी है, ठीक है, या टेंथ का बिल्कुल आखिरी आखिरी में फिजिक्स पढ़ लिया, केमिस्ट्री पढ़ लिया, वो बच्चे इलेवेंथ में जाकर के इतना परेशान होते हैं कि मैम लिम्फ जो है हमें अभी तक समझ में नहीं आया। वाकई में बेटा ये मतलब ये समझ लो कि मैंने इस चीज़ के ऊपर रिसर्च करी है, ये मेरा एक्सपीरियंस बोलता है कि लिम्फ एक ऐसा टॉपिक है जो है तो बहुत आसान, लेकिन पता नहीं क्यों बच्चों को पल्ले ही नहीं पड़ता है। इलेवेंथ में पहुंच जाएंगे, Biology ले लेंगे, डॉक्टर बनने का सपना रखेंगे, लेकिन लिम्फ क्या होता है वो उनको वहां तक जाकर के क्लियर नहीं होता। फिर वो मुझसे बोलते हैं कि मैम लिम्फ के ऊपर अलग से वीडियो बना दो, समझ में नहीं आ रहा। फिर मैं उनको बोलती हूँ कि बेटा ये वाले वीडियो में ना मैंने लिम्फ पढ़ाया हुआ है, जाकर के लगा लो तुम्हें समझ में आ जाएगा। फिर वो बोलेंगे कि हाँ मैम अब जाकर के समझ में आया कि लिम्फ क्या चीज़ होती है। तो बेटा ये दोनों टॉपिक, मतलब ये जो फ्लूइड Connective Tissues का जो टॉपिक है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्लास टेंथ के भी हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ, तो इसलिए इस टॉपिक को अपन आज के इस लेक्चर में अलग से डील करेंगे, ठीक है। तो ये ऊपर ऊपर का तुमको पूरा समझ में आ गया होगा। अच्छा, अ, अचानक से मेरे दिमाग में ये बात स्ट्राइक करी कि इतना सब कुछ हम पढ़ चुके हैं अभी तक animal tissues के बारे में, मतलब कि आज का ये लेक्चर हो जाए तो फिर तो अपने जो भी animal tissues हैं वो सारे के सारे कंप्लीट हो जाएंगे, है ना। तो इन सारे ही animal tissues को पढ़ने के बाद कहीं ना कहीं तुम्हारे दिमाग में ख्याल आया होगा कि मैम ये जो हमारा शरीर है, ये जो एनिमल बॉडी है मैम, इसमें तो सब कुछ tissues का ही बना है। हमारी मसल्स, हमारे ऑर्गन्स, हमारी हड्डियां, हमारा ब्लड, लिम्फ, सब कुछ क्या है, tissues तो है, मतलब tissues ही तो हैं, सब कुछ टिश्यू से ही तो बना है। एग्जैक्टली।
तो अगर ये बात तुम्हारे दिमाग में आई बेटा तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं आई तो अभी मैंने तुमसे बोला है तो आप शायद क्लिक किया होगा कि हाँ मैम सही बात है, हड्डियों से लेकर के ब्लड से लेकर के मांसपेशियों से लेकर के ऑर्गन्स तक सब कुछ किसका बना है, tissues का ही बना है। सही बात है। चलो फिर ये सब कुछ पल्ले पड़ेगा तुम्हारे। अब आ जाओ आज के लेक्चर की कहानी को हम शुरू करते हैं और बात करते हैं फ्लूइड Connective Tissues की। आ जाओ बेटा, बात करते हैं फ्लूइड Connective Tissues की। अब ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि यहाँ पर आपको दो चीज़ें पढ़ने को मिलेंगी, एक तो हो गया ब्लड और एक हो गया आपका लिम्फ। ठीक है, मतलब ब्लड एंड लिम्फ ये दोनों ही क्या होते हैं बेटा, ये दोनों ही फ्लूइड Connective Tissues होते हैं। शुरुआत करते हैं अपन ब्लड के साथ, क्योंकि ब्लड एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में तुम्हें थोड़ी बहुत जानकारी तो होगी, मतलब जानकारी ना हो तो कम से कम नाम तो सुना ही होगा ना खून का, ब्लड का। तो लिम्फ एक ऐसी चीज़ है जो तुम्हारे लिए एकदम नई चीज़ है। तुम्हें आज के पहले, तुमने आज के पहले कभी भी लिम्फ के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ा होगा, मुझे ये पता है, क्योंकि जूनियर क्लासेस में लिम्फ के बारे में कुछ नहीं पढ़ाया जाता। ठीक है, लिम्फ क्या होता है, कैसा दिखता है, करता क्या है, तुम्हें कुछ भी नहीं पता होगा। या हो सकता है कि कुछ बच्चे ऐसे भी हों जिन्होंने आज के इस सेशन में पहली बार लिम्फ का नाम सुना हो। तो जिसके बारे में तुम्हें कुछ भी नहीं पता, कोई आइडिया ही नहीं है, तो उसको अपन क्या करेंगे, थोड़ा सा थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे सेशन में, है ना। शुरुआत अपन कर लेते हैं ब्लड के साथ, क्योंकि ये थोड़ा बहुत तो जाना पहचाना है, एटलीस्ट ब्लड का तुमने नाम सुना होगा, अपने बॉडी में कहीं ना कहीं से खून निकलते हुए कभी ना कभी देखा होगा कि पेज पलट रहे थे मैम, पेपर कट लग गया, मतलब पेपर से ही कट लग गया तो खून निकलने लग गया। खून का कलर क्या होता है, लाल होता है। अरे ये कुछ बेसिक बातें हैं तो तुम्हें ब्लड के बारे में पता ही होंगी ना। आ जाओ फिर डिटेल में आज समझ लेते हैं ब्लड को। तो पहला स्टेटमेंट जो मैं ब्लड के बारे में लिखना चाहूंगी बेटा, वो तो यही होगा कि ये क्या है, फ्लूइड Connective Tissue है। फ्लूइड Connective Tissue है, बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जैसे जैसे तुम नाइन्थ के बाद टेंथ में आओगे, टेंथ में जब तुम Biology के चैप्टर्स पढ़ लोगे तो तुमको रियलाइज़ होगा कि मैम ब्लड वाकई में बड़ा इंपॉर्टेंट है। मतलब वैसे तो बॉडी के सारे ही एलिमेंट्स, सारे ही कंपोनेंट्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, बट ब्लड एक ऐसी चीज़ है बेटा जिसका व्यवहार <laughs> हमारे बॉडी के हर एक ऑर्गन, हर एक पार्ट के साथ होता है। आप खुद सोचो ना, हमारी पूरी बॉडी में जो फ्लो करता है, जो सर्कुलेट करता है, वो कौन करता है? ब्लड ही तो करता है ना। तो ब्लड एक ऐसा कंपोनेंट है, ये एक ऐसा एलिमेंट है हमारी बॉडी का जिसका व्यवहार बॉडी के हर एक ऑर्गन, हर एक पार्ट, हर एक सेल के साथ होता है।
समझे? चलो, तो ये क्या है बेटा, एक फ्लूइड Connective Tissue है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम इसके कॉम्पोजिशन की बात करते हैं, आ जाओ, जब हम इसके कॉम्पोजिशन की बात करते हैं तो ये दो चीज़ों से मिलकर के बना होता है। अगर आपको याद हो तो पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि Connective Tissue में आपको हमेशा तीन चीज़ें देखने को मिलेंगी। मैं यहाँ पर साइड में भी लिख देती हूँ। Connective Tissue में आपको तीन चीज़ें हमेशा देखने को मिलेंगी। आप ऐसा भी बोल सकते हो कि वो तीनों चीज़ें मिल करके क्या करती हैं, Connective Tissue बनाती हैं। एक होता है Connective Tissue का मैट्रिक्स, ठीक है, जिसे हम ग्राउंड सब्सटेंस भी बोलते थे, याद होगा आपको तो, ग्राउंड सब्सटेंस। और मैंने आपको इसे एक्सप्लेन करने के लिए एक बहुत ही बढ़िया सा एग्जाम्पल दिया था, जिसे सुन करके कुछ बच्चों के मुंह में बिल्कुल पानी आ गया होगा कि मैम आपने एग्जाम्पल दिया था खीर का, चावल की खीर ले लो या सेवैया की खीर ले लो, ठीक है। आप कोई भी खीर बनाते हो बेटा, चाहे वो साबूदाने की हो, चाहे वो सेवैया की हो, चाहे वो क्या चावल की हो, मखाने की हो, कुछ भी क्यों ना हो, खीर बनाने के लिए तुम सबसे पहले एक बेस क्या लेते हो, दूध लेते हो कि नहीं लेते हो, शक्कर लेते हो कि नहीं लेते हो। तो खीर बनाने के लिए जो ग्राउंड सब्सटेंस होता है बेटा, जो मैट्रिक्स होता है, वो क्या होता है, दूध, यानी कि मिल्क। ठीक वैसे ही जब हम बात करते हैं Connective Tissue की, तो इसका जो, अ, ग्राउंड सब्सटेंस होता है ना बेटा, उसी को अपन क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स बोलते हैं। जैसे कि अगर आप, अ, खीर बना रहे हो तो शक्कर घोलने के लिए, ड्राई फ्रूट्स डालने के लिए, केसर डालने के लिए, और अगर तुम, अ, वो बना रहे हो मखाने की खीर बना रहे हो तो मखाने डालने के लिए, बेटा ये सब तुम कहाँ डालोगे, किसके अंदर डालोगे? कि अगर मैं तुमको बोलूँ कि चलो बनाओ खीर मखाने की, तो तुम क्या करोगे, तुम लेके आ गए ड्राई फ्रूट्स, तुम लेके आ गए मखाने, तुम लेकर आ गए शक्कर, तुम लेकर के आ गए क्या वो, अ, केसर, तुम ये सब चीज़ें लेकर के आ गए, लेकिन तुम डालोगे कहाँ, अपने सर पे डाल दोगे क्या, सीधे मुंह में डाल दोगे? अरे कुछ होना चाहिए ना ग्राउंड सब्सटेंस, कुछ बेस जिसमें ये सब चीज़ें जा करके ऐड होंगी, मिलेंगी, घुलेंगी, मिक्स होंगी, जो भी होगा। तो वो सब्सटेंस क्या होता है बेटा, वो ग्राउंड सब्सटेंस, वो बेस क्या होता है, दूध होता है कि नहीं होता? तो ठीक वैसे ही जब हम बात करते हैं Connective Tissue की, तो इसका जो बेस है, जो ग्राउंड सब्सटेंस है बेटा, वो क्या कहलाता है, इसका मैट्रिक्स कहलाता है, जिसमें कि बाकी सारी चीज़ें तुमको पड़ी हुई मिलेंगी। ठीक है, चलो तो एक हो गया इसका मैट्रिक्स, जिसको आप ग्राउंड सब्सटेंस भी बोल सकते हो। दूसरा कंपोनेंट होता है Connective Tissues का क्या, सेल्स। अरे टिश्यू है तो सेल्स तो होंगे ना कि नहीं होंगे, तो Connective Tissue के सेल्स। और तीसरा कंपोनेंट जो आपको, अ, Connective Tissue में, अ, देखने को मिलेगा वो होगा बेटा फाइबर्स। तो ये तीन चीजें होती हैं बेटा, ये तीन कंपोनेंट्स होते हैं जो मिल करके क्या करते हैं, Connective Tissue को बनाते हैं। सबसे पहले वो आता है उसका मैट्रिक्स, बोले तो ग्राउंड सब्सटेंस, और इसी मैट्रिक्स में बेटा सेल्स और फाइबर्स आपको पड़े हुए मिलेंगे। मैंने क्या बोला, जैसे कि खीर में आ, दूध के ऊपर चावल डला हुआ मिलता है, मखाने डले होते हैं, ड्राई फ्रूट्स पड़े होते हैं, केसर डला होता है, शक्कर उसमें डिजोल्व रहती है। ठीक वैसे ही जब अपन बात करते हैं किसकी, Connective Tissue की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा मैट्रिक्स, और मैट्रिक्स में आपको पड़े मिलेंगे सेल्स एंड फाइबर्स। तो ये तीनों चीज़ें बेटा मिल करके क्या बनता है, अल्टीमेटली आपका Connective Tissue बनता है। ठीक है, आज हम किसकी बात कर रहे हैं बेटा, आज भी तो हम Connective Tissue की ही बात कर रहे हैं ना। देखो ना, मेरा पहला सेंटेंस क्या है ब्लड के बारे में, कि ये एक फ्लूइड Connective Tissue है। फ्लूइड है बेटा, फ्लूइड हम किसको बोलते हैं, जो फ्लो कर पाए, है ना। व्हाट इज फ्लूइड, केमिस्ट्री में आप पढ़ते होंगे ना कि जो चीज़ फ्लो कर पाए, जो चीज़ बह पाए, उसको अपन फ्लूइड बोल देते हैं। तो बेटा ये जो खून है ये हमारे शरीर में बहता ही तो है, दौड़ता ही तो है, ये एक ऐसा Connective Tissue है। तुम ये मत सोचना कि मैम फ्लूइड Connective Tissue है तो कुछ अलग ही होगा। हाँ अलग है, बट है तो अल्टीमेटली क्या, वो Connective Tissue ही ना। तो वो है एक Connective Tissue ही, बट क्योंकि पूरी बॉडी में वो फ्लो कर पाता है इसलिए अपन उसको क्या बोल देते हैं, फ्लूइड Connective Tissue बोल देते हैं। तो आज भी तो हम Connective Tissue के ही बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो जाहिर सी बात है जब हम ब्लड के बारे में बात करेंगे तो उसका भी तो कोई ना कोई मैट्रिक्स होगा ना, मैट्रिक्स होगा ना, ग्राउंड सब्सटेंस होगा ना, जिसमें कुछ सेल्स पड़े हुए आपको देखने को मिलेंगे, और साथ ही साथ हो सकता है कि आपको यहाँ पर कुछ फाइबर्स भी दिख जाएं, क्योंकि भाई पढ़ तो Connective Tissue ही रहे हैं, ब्लड क्या है, Connective Tissue ही है, तो उसमें भी उसका मैट्रिक्स होगा। मैट्रिक्स में पड़े हुए आपको उसके कुछ सेल्स देखने को मिलेंगे, फाइबर्स देखने को मिलेंगे क्या? नहीं। अगर आपको याद हो तो पिछले लेक्चर में मैंने आपको चीज़ बताई थी, जब मैं आपको ये पढ़ा रही थी तो मैंने आपको बताया था कि जब हम जब अपन बात करेंगे ना ब्लड की, तो ब्लड में जो है बेटा फाइबर्स जो होते हैं वो मिसिंग होते हैं, क्योंकि ब्लड का काम है पूरी बॉडी में फ्लो करना, सर्कुलेट करना, ठीक है। और अगर रास्ते में फाइबर्स आ जाएंगे तो बहने में दिक्कत आ सकती है, इसीलिए ब्लड में बेटा मैट्रिक्स तो होगा, सेल्स भी होंगे, बट फाइबर्स नहीं होंगे। और ऐसा नहीं कि फाइबर्स कभी बनते नहीं है, बनते हैं। टेंथ में जाकर के जब तुम पढ़ोगे ब्लड क्लॉटिंग, भाई जैसे चोट लगती है, सपोज कहीं गिर गए, है ना, लग गई, तो साइट ऑफ इंजरी से क्या होता है, खून निकलना शुरू हो जाता है, ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। अच्छा, कुछ बच्चे उसको ब्लडिंग बोलते हैं, बेटा blooding is not even a word, है ना। जब खून बहता है तो उसको अपन बोलते हैं ब्लीडिंग, ब्लडिंग नहीं बोलते कि ब्लड बाहर आ रहा है तो ब्लडिंग बोल देंगे, नहीं, ब्लडिंग कोई वर्ड नहीं होता है, इट्स ब्लीडिंग, ठीक है। तो जब ब्लीडिंग होती है बेटा तो तुमको क्या लगता है कि ब्लीडिंग अगर शुरू हो गई तो वो मतलब कंटिन्यू रहेगी क्या, कि वो होती जाएगी होती जाएगी होती जाएगी, इंसान के शरीर का जितना भी खून है वो पूरा का पूरा निकल जाएगा क्या? कि मामूली जो है ना पेपर कट लगाए, पेपर से कट लगाए, लेकिन फिर भी जो है ना खून निकलना जो है बंद नहीं हो रहा है, ऐसा होता है क्या? क्यों? चोट लगी है, नई नई चोट लगी है, ज़ोर से लगी हो, धीरे से लगी हो, खून निकलेगा, लेकिन बेटा एक टाइम के बाद ना खून निकलना बंद हो जाता है, मतलब कि जो ब्लीडिंग है वो रुक जाती है। क्यों? क्योंकि जहाँ पर चोट लगी होती है वहाँ पर एक खून का थक्का जम जाता है, जिसको अपन बोलते हैं ब्लड क्लॉट। तो ब्लड क्लॉट का फॉर्मेशन हो जाता है, आ, जिसके चलते जिसके चलते खून जो बहना है बेटा वो बंद हो जाता है। जैसे कि नदियों के ऊपर नहीं डैम बना देते हैं, जैसे कि नदी बह रही है, ठीक है, अब हम चाहते हैं कि भाई यहाँ पर नदी का पानी ना आए या नदी का जो डायरेक्शन है वो अपन क्या करते हैं थोड़ा सा डाइवर्ट करते हैं, तो क्या होता है इसके ऊपर ऐसे डैम बना देते हैं, तो फिर नदी का जो पानी है वो इस साइड आना बंद हो जाता है। ठीक वैसे ही जब अपन को चोट लगती है तो साइट ऑफ इंजरी पर कुछ टाइम के बाद, कुछ सेकेंड या कुछ मिनट के बाद क्लॉट फॉर्मेशन हो जाता है, जिसको अपन बोलते हैं ब्लड क्लॉट, और जहाँ वो खून का थक्का जमा फिर वहाँ से फिर ब्लड आना बंद हो जाएगा, ब्लीडिंग जो है बेसिकली रुक जाती है। तो वो जो बेटा क्लॉट फॉर्मेशन की बारी आती है ना, है ना, जब ब्लीडिंग को रोकने के लिए जब ब्लड क्लॉट के फॉर्मेशन की बारी आती है तो उस समय आपको जहाँ पर चोट लगी है, मतलब कि साइट ऑफ इंजरी पर आपको ब्लड में फाइबर्स देखने को मिलेंगे, फिब्रिन फाइबर्स बेसिकली बनते हैं, है ना, जो डेड डैमेज्ड ब्लड के सेल्स को लेकर के जो है मतलब ट्रैप कर लेते हैं उनको, और अल्टीमेटली क्या होता है यहाँ पर क्लॉट बन जाता है। तो वैसे तो फाइबर्स यहाँ पर नहीं होते हैं एज सच, बट ऐसा नहीं कि कभी बनेंगे नहीं, बनेंगे लेकिन वो क्लॉटिंग के टाइम पर बनेंगे, ठीक है, वो अपन पढ़ लेंगे टेंथ में, अभी तो तुम ये देख लो। हाँ, तो हमने क्या बोला कि ब्लड क्योंकि Connective Tissue है तो जाहिर सी बात है उसमें भी आपको उसका मैट्रिक्स दिखेगा, और मैट्रिक्स में यहाँ पर आपको पड़े हुए दिखेंगे क्या, सेल्स। तो जब अपन बात करते हैं बेटा किसकी, ब्लड के कॉम्पोजिशन की, तो कॉम्पोजिशन में यहाँ पर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, एक होगा ब्लड का मैट्रिक्स, ठीक है, इसको हटाओ भाई। जब हम अपन बात करते हैं किसकी, ब्लड के कॉम्पोजिशन की, तो कॉम्पोजिशन में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ब्लड का मैट्रिक्स और मैट्रिक्स में पड़े हुए ब्लड के सेल्स। अब यहाँ पर एक और चीज तुमको मैं बताना चाहूंगी, क्योंकि ब्लड थोड़ा सा स्पेशल है, है ना, अरे भाई स्पेशलाइज्ड Connective Tissues की कैटेगरी में आता है ना ब्लड, तो 100% ब्लड क्या है, थोड़ा सा स्पेशल है। तो इसका जो मैट्रिक्स होता है बेटा, इसका जो मैट्रिक्स होता है उसको अपन एक स्पेशल नाम दे देते हैं, और वो नाम होता है प्लाज्मा। क्या नाम होता है, प्लाज्मा।
ब्लड की ऐसा समझ लो कि मम्मा का नाम क्या है, माँ का नाम क्या है, प्लाज्मा। अपना नाम भूल जाना बेटा, लेकिन ये बात कभी मत भूलना। बच्चों को लगता है कि ब्लड अलग होता है, प्लाज्मा अलग होता है। अरे नहीं दद्दू, ब्लड का ही जो मैट्रिक्स है, कंपोनेंट जो है वो आ, मतलब ब्लड का ही एक कंपोनेंट होता है प्लाज्मा। ब्लड का जो मैट्रिक्स होता है वही कहलाता है क्या, प्लाज्मा। ठीक है, उसके अलावा जो ब्लड सेल्स यहाँ पर मैंने बताए हैं आपको बेटा, इनको अपन ब्लड कॉर्पसल्स भी बोल सकते हैं, ब्लड कॉर्पसल्स भी बोलते हैं। और एक और नाम होता है फॉर्म्ड एलिमेंट्स। नाम मैं आपको सारे बता देती हूँ क्योंकि आज नहीं तो कल, मतलब कि नाइन्थ में नहीं तो टेंथ में जाकर के तुम्हें आ, ये नाम जो है ज़रूर देखने को मिलेंगे, पढ़ने को मिलेंगे। तो वहाँ पर बहुत चक्के मत हो जाना कि बाप रे मैम आपने तो पढ़ा ही नहीं था। लिख दे रही हूँ, समझा दे रही हूँ, अगर याद रख सको तो बहुत अच्छी बात है, याद रख लेना। ठीक है, तो जब हम बात करते हैं ब्लड के कॉम्पोजिशन की, तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें देखने को मिलती हैं। एक होता है ब्लड का मैट्रिक्स और दूसरे होते हैं क्या, ब्लड में पड़े हुए, सॉरी एक हो गया क्या ब्लड का मैट्रिक्स और दूसरा क्या, मैट्रिक्स में पड़े हुए ब्लड के सेल्स। ठीक है, ब्लड के मैट्रिक्स को अपन बोलते हैं क्या, प्लाज्मा, और इसी प्लाज्मा में पड़े होते हैं ब्लड के सेल्स, जिनको अपन ब्लड कॉर्पसल्स भी बोल सकते हैं और फॉर्म्ड एलिमेंट्स भी बोल सकते हैं। ओके, जब अपन बात करते हैं बेटा ब्लड सेल्स की या ब्लड कॉर्पसल्स की या फॉर्म्ड एलिमेंट्स की, यानी कि इन शॉर्ट जब अपन बात करते हैं ब्लड के सेल्स की, तो तीन तरह के सेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। कौन कौन से नाम हो सकता है कि आगे पीछे कभी ना कभी आपने सुने हो। आरबीसीज यानी कि रेड ब्लड सेल्स, डब्ल्यूबीसीज यानी कि white blood cells, and last platelets. वो जो मैं आपको कुछ देर पहले बता रही थी ना कि खून निकलना बंद हो जाता है, ब्लीडिंग रुक जाती है कुछ देर बाद, क्योंकि वहाँ पर क्लॉट का फॉर्मेशन हो जाता है, फाइबर्स वगैरह बन जाते हैं जो डेड सेल्स को जो है ना ट्रैप कर लेते हैं, क्लॉट बन जाता है। तो बेटा वो जो ब्लड क्लॉटिंग है ना, उस ब्लड क्लॉटिंग को इनिशिएट करने वाले होते हैं यही प्लेटलेट्स। यानी कि अगर चोट लगती है किसी इंसान को, खून निकलता है साइट ऑफ इंजरी से, कुछ टाइम बाद ब्लीडिंग रुक जाती है, तो वो क्यों रुक जाती है? क्योंकि उस इंसान के शरीर में ब्लड में पाए जाते हैं प्लेटलेट्स, और वही क्या करते हैं, ब्लड क्लॉट का फॉर्मेशन करके खून के बहने को बंद कर देते हैं। ठीक है, तो इनके बारे में आप बात करोगे कहाँ डिटेल में, क्लास टेंथ में। अभी मैं आपको क्लॉट फॉर्मेशन नहीं समझाऊंगी, थोड़ा बहुत बेसिक बता दूंगी प्लेटलेट्स के बारे में, बाकी जो क्लॉट फॉर्मेशन है वो तो आपको टेंथ में ही जा करके पढ़ना होगा। तो ये तीन तरह के बेटा होते हैं ब्लड सेल्स, या आप बोल सकते हो कि formed elements, RBCs, WBCs and platelets. ठीक है, इन तीनों के बारे में हम डिटेल में बात करते हैं, लेकिन उसके पहले ज़रा मैं आपको पता पढ़ा देती हूँ क्या प्लाज्मा, मतलब कि कुछ बातें हैं जो मुझे आपको बता देनी चाहिए ब्लड के प्लाज्मा के बारे में। ठीक है, आ जाओ फिर बात क, अपन करते हैं प्लाज्मा के ऊपर।
पहला सेंटेंस जो यहाँ पर आपको लिखना चाहिए कायदे से प्लाज्मा के बारे में कि ये क्या होता है, ब्लड का मैट्रिक्स होता है, ठीक है। अच्छा, अ, कुछ देर पहले मैंने आपको बताया था कि ब्लड क्या है, है तो एक Connective Tissue ही, लेकिन उसको अपन फ्लूइड क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये पूरी बॉडी में, अ, फ्लो कर पाता है ब्लड, है ना, तो इसीलिए अपन इसको क्या बोल देते हैं, फ्लूइड Connective Tissue बोल देते हैं। लेकिन क्या तुम्हारे दिमाग में ये एक सवाल आया कि मैम मतलब ब्लड में ऐसा क्या होता है कि ये पूरी बॉडी में फ्लो कर लेता है? भाई अभी तक तो हमने नर्वस टिश्यू पढ़ लिया है, एपिथेलियल टिश्यू पढ़ लिया है, मसल टिश्यू पढ़ लिया है, और इतने सारे ऑलरेडी हम क्या कर चुके हैं, Connective Tissues भी पढ़ चुके हैं, एरियोलर से लेकर के कार्टिलेज तक, बोन्स तक। लेकिन इनमें तो हमने कहीं भी जो है ना किसी टिश्यू को फ्लो करते हुए नहीं देखा बॉडी में। माना कि ब्लड क्या करता है, Connective Tissue होकर के पूरी बॉडी में फ्लो करता है, बट ब्लड में ऐसा क्या है जो वो फ्लो कर पाता है हमारी बॉडी में? बाकी जो animal tissues हैं उनमें तो ऐसी कोई टेंडेंसी नहीं होती कि हम बोले कि देखो एपिथेलियल टिश्यू भी क्या कर रहा है, हमारी बॉडी में फ्लो कर रहा है, वो देखो हड्डी भी क्या कर रही है, हमारी बॉडी में फ्लो कर रही है। कभी ऐसा होता हुआ आपने सुना है, कहीं देखा है क्या? नहीं। क्यों? वही तो बात है। बात यह है बेटा कि ब्लड को बनाने वाला जो उसका मैट्रिक्स होता है ना, प्लाज्मा, अरे इसमें 90 से लेकर के 92% बेटा क्या है, पानी है। किसी चीज में इतना सारा पानी डाल दोगे बेटा तो वो तो एकदम बहने नहीं लग जाएगी। जैसे कि मेरे पास एक ग्लास है, मुझे इसमें क्या करना है, मुझे इसमें आ, कुछ रेसिपी बनानी है, तो मैंने क्या करा, इस ग्लास में 90 से लेकर के 92% तक मैंने क्या करा है, पानी इसमें भर दिया है, ठीक है, इसको मैंने पानी से इतना भर दिया है। और फिर मैंने क्या करा, इसमें कुछ कुछ आ, मतलब सपोज शक्कर डाल दी और नमक डाल दिया, कुछ सिरप वगैरह भी डाल दिया, तो कुल मिलाकर के थोड़ा बहुत जो है, जो रिमेनिंग सिक्स टू एट परसेंट है, सॉरी एट टू टेन परसेंट है, ठीक है, जो रिमेनिंग एट टू टेन परसेंट है उसमें मैंने कुछ सॉल्यूट वगैरह डाल दिया। सॉल्यूट का मतलब समझते हो ना, जो चीज़ सॉल्वेंट में डिज़ोल्व हो जाए, जो चीज़ पानी में डिज़ोल्व हो जाए बेटा, उसको अपन क्या बोलते हैं, सॉल्यूट बोलते हैं। तो मान लो मेरे पास एक आ, मतलब कंटेनर था, उसमें मुझे कुछ रेसिपी बनानी थी, तो मैंने क्या करा, इतना सारा जो है 90 से लेकर के 92% मैंने क्या करा, इसमें पानी डाल दिया, बाकी कुछ और चीज़ें भी क्या करी मैंने डाल दी, मतलब कि एट टू टेन परसेंट। अब आप मुझे बताओ बेटा कि ये जो रेसिपी बनेगी, जैसे ही मैं अपने ग्लास को ऐसे उल्टा करूँगी, ये बह जाएगी कि नहीं बह जाएगी? क्यों? अरे जिस रेसिपी में इतना सारा पानी हो तो वो बहेगा नहीं तो क्या होगा? तो ब्लड की भी तो खास बात यही है कि उसको बनाने वाला जो उसका मैट्रिक्स है, जो उसका प्लाज्मा है बेटा, प्लाज्मा में होता है क्या, 90 से लेकर के 92% वाटर।
रिमेनिंग, रिमेनिंग आप बोल सकते हो कि जो सिक्स टू एट परसेंट है, सॉरी जो, अ, एट टू टेन परसेंट है, एट टू टेन परसेंट क्या होते हैं? अदर सब्सटेंसेस होते हैं। अदर सब्सटेंसेस, वो अदर सब्सटेंसेस भी क्या हैं मैं बताऊंगी, ठीक है। अच्छा, अब आपके दिमाग में एक सवाल आया होगा कि मैम ब्लड का जो मैट्रिक्स है, बोले तो प्लाज्मा, उसमें इतना सारा पानी है, क्या ज़रूरत थी पानी की? 90 से लेकर के 92% तक जो हिस्सा होता है बेटा प्लाज्मा का, वो पानी से बना होता है। तो मैम इतना पानी डालने की ज़रूरत क्या थी? क्योंकि बेटा पानी ज़रूरी है, बॉडी में हमारे पानी ज़रूरी है। कहते हैं ना कि कीप योर सेल्फ हाइड्रेटेड, कि अगर कभी भी तुम्हारे शरीर में पानी की कमी हो रही है तो वो अच्छी बात नहीं है। दिन के कम से कम, अ, 10 से 12 ग्लास पानी तुमको पीना ही चाहिए। डॉक्टर्स कहते हैं 8 से 10 पियो, मैं कहती हूँ कि अगर तुम 8 से 10 पी सकते हो तो तुम 10 से 12 ग्लास पानी भी पी सकते हो, क्योंकि तुम्हारे शरीर में पानी ज़रूरी है। क्योंकि डिफरेंट जो, अ, बॉडी में केमिकल रिएक्शंस हो रही होती है ना बेटा, उनको होने के लिए एक मीडियम चाहिए होता है। वो मीडियम क्या होता है? वो पानी ही होता है। पानी में ढेर, पानी को अपन यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोलते हैं। पता है क्यों? केमिस्ट्री में अपन ये बात पढ़ते हैं कि पानी इज़ अ यूनिवर्सल सॉल्वेंट। क्यों? क्योंकि ढेर सारी चीज़ें पानी में आकर के डिजॉल्व हो जाती हैं। तो बॉडी में इतना सब कुछ है बेटा, तो कहीं ना कहीं उसको डिजॉल्व करना पड़ेगा ना। किस में करेंगे? पानी में करेंगे, क्योंकि वो क्या यूनिवर्सल सॉल्वेंट है। तो शरीर में पानी की ज़रूरत है और इसीलिए जो ब्लड है उसका जो मैट्रिक्स है प्लाज्मा, उसमें इतना सारा होता है क्या? पानी। अच्छा, एक और चीज़ मुझे परसेंटेज से याद आई, अपन ने ये तो देख लिया कि ब्लड का जो कॉम्पोजिशन है, अ, मतलब, अ, ब्लड, अ, किस किस चीज़ से बना होता है, तो हमने बोला कि हाँ भाई ब्लड का मैट्रिक्स होता है और उस मैट्रिक्स में क्या होते हैं, ब्लड के सेल्स पड़े होते हैं। लेकिन इसका भी परसेंटेज आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ब्लड का जो मैट्रिक्स होता है ना बेटा, उसका प्लाज्मा, ये बनाता है ब्लड का 55% तक का हिस्सा। ब्लड का 55% तक का जो हिस्सा है वो कौन बनाता है? ब्लड का मैट्रिक्स, यानी कि उसका प्लाज्मा। जो रिमेनिंग 45% है वो बनाते हैं कौन? ये ब्लड सेल्स, ठीक है। चलो अच्छा, 45 में भी अगर मैं आपको बोलूं तो बेटा मेजर परसेंटेज जो है वो आरबीसीज का होता है। मैंने क्या बोला, ब्लड का 55% तक का जो हिस्सा है वो बनाता है उसका मैट्रिक्स यानी कि प्लाज्मा, 55% तक का हिस्सा, ठीक है ना। जो रिमेनिंग 45% हिस्सा है वो बनाते हैं कौन? हमारे ये ब्लड सेल्स। 45 में से भी बेटा 44% ब्लड का बनाती हैं सिर्फ और सिर्फ आरबीसी, क्योंकि आरबीसी का नंबर बेटा बहुत ज़्यादा होता है हमारे बॉडी में, हमारे ब्लड में। जो रिमेनिंग वन परसेंट है वो बनाते हैं कौन? ये दोनों डब्ल्यूबीसीज एंड प्लेटलेट्स, ठीक है। तो 55% तक का जो हिस्सा है ब्लड का वो बनाता है उसका मैट्रिक्स प्लाज्मा। 45% बनाते हैं कौन? ब्लड सेल्स, और ब्लड सेल्स में भी 44% हिस्सा किसका होता है? आरबीसीज का, और रिमेनिंग 1% कौन बनाते हैं? डब्ल्यूबीसीज एंड प्लेटलेट्स। इतना ठीक है। चलो, मतलब ये परसेंटेज से बेटा होता क्या? आप मुझसे पूछोगे कि मैम याद करना चाहिए, कर सकते हो, नुकसान नहीं है, ठीक है, क्योंकि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों याद तुमको करना पड़ेगा। मतलब कि जैसे जैसे तुम हायर क्लासेस में जाओगे याद तुम्हें करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी से जो है इन फिगर्स से तुम फेमिलियर हो जाओ, जान पहचान कर लो ताकि तुम्हें दिक्कत ना हो। और उसके अलावा एक और फ़ायदा ये होता है कि तुम्हारे दिमाग में आ, मतलब क्लैरिटी मिल जाती है कि अगर मैं बोलूँ कि बेटा सुनो, प्लाज्मा जो है ना वो ब्लड का मेजर हिस्सा बनाता है और फॉर्म्ड एलिमेंट्स जो होते हैं, जो ब्लड सेल्स होते हैं वो कम होते हैं। तो मेजर हिस्सा कितना मेजर हिस्सा, ये कम होते हैं तो कितने कम होते हैं? इन तीनों में तुमसे मैंने कहा कि बेटा आरबीसी का नंबर सबसे ज़्यादा होता है तो कितना ज़्यादा होता है, ये कितना जो होता है ना, मतलब जो नंबर है, जो अमाउंट है, ये आपको तभी मतलब क्लियर होता है जब आप ये परसेंटेज देखते हो तब, समझे? चलो आगे बढ़ते हैं। तो हम कहाँ थे? हाँ, हम थे प्लाज्मा के ऊपर कि ब्लड का मैट्रिक्स है ये, इसमें इतना सारा पानी होता है और रिमेनिंग जो एट टू टेन परसेंट इसका हिस्सा है प्लाज्मा का, वो कौन बनाते हैं? अदर सब्सटेंसेस बनाते हैं। अदर सब्सटेंसेस में भी बेटा वन परसेंट होते हैं सॉल्यूट्स। सॉल्यूट्स मतलब क्या? जो पानी में घुल जाए। क्या होते हैं वो वन परसेंट सॉल्यूट्स? विटामिन्स, बॉडी में तरह तरह के हॉर्मोन्स होते हैं वो, मतलब कि यहाँ पर अभी मैं जो भी सॉल्यूट्स लिखूंगी ना बेटा, वो सारे सॉल्यूट्स प्लाज्मा का ये जितना सारा पानी है ना, उस पानी में ये सारे डिजॉल्व रहते हैं। इसके अलावा गैसेस, गैसेस बोले तो ऑक्सीजन हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई। बॉडी में नाइट्रोजनस वेस्ट भी होते हैं, जैसे कि तुम प्रोटीन खाते हो ना, आप बोलोगे कि मैम नाइट्रोजनस वेस्ट क्या होता है? देखो, जब हम प्रोटीन खाते हैं तो नेचुरली हम जो प्रोटीन खाते हैं आ, वो बॉडी में रिक्वायर्ड होता है, ठीक है, क्योंकि हमने जो प्रोटीन खा, जो हमारे खाने में प्रोटीन था वो प्रोटीन पहले टूटेगा, फिर वो कहाँ पहुँचेगा? ब्लड स्ट्रीम से निकल करके बॉडी के सेल्स तक पहुँचेगा। तो मतलब प्रोटीन्स जब टूटते हैं बेटा तो अमीनो एसिड्स बनते हैं, वो अमीनो एसिड्स ब्लड स्ट्रीम से निकल करके कहाँ जाएंगे? बॉडी के सेल्स तक जाएंगे। बॉडी के सेल्स क्या करेंगे? उन अमीनो एसिड्स का इस्तेमाल करके अपने लिए, खुद के लिए क्या करेंगे? प्रोटीन्स बनाएंगे। मतलब कि बॉडी में हमने प्रोटीन्स लिए, उसको तोड़ा गया, जो अमीनो एसिड्स बने उनसे दोबारा क्या किया गया? प्रोटीन्स बनाए गए जो बॉडी को जो बॉडी के लिए रिक्वायर्ड थे वो वाले, ठीक है। अब कभी-कभी क्या होता है कि हमें भी भूत सवार होता है कि भाई प्रोटीन रिच डाइट खानी चाहिए, तो हम क्या करते हैं, दे प्रोटीन दे प्रोटीन खा जाते हैं, है ना। अब जितना प्रोटीन बॉडी में, मतलब जो तुमने प्रोटीन खाया है वो अल्टीमेटली टूटेगा किसमें, अमीनो एसिड्स में। अब जितने अमीनो एसिड्स तुम्हारी बॉडी में, तुम्हारे बॉडी के सेल्स को रिक्वायर्ड होंगे उतना तो इस्तेमाल हो जाएगा। फिर वो जो एक्स्ट्रा अमीनो एसिड्स होते हैं ना बेटा, वो जाते हैं तुम्हारे लिवर के पास। लिवर बोलता है कि यार ये क्या मुझे सर दर्द तुम लोगों ने ला करके दे दिया, कहाँ से कहाँ ये पगला इंसान है इतना प्रोटीन खा रहा है कि जो अमीनो एसिड्स बन रहे हैं उनको यूटिलाइज करना मुश्किल हो पा रहा है। तो जो एक्स्ट्रा अमीनो एसिड्स होते हैं वो अल्टीमेटली कहाँ जाते हैं, लिवर के पास। और लिवर पता है क्या करता है, उन एक्स्ट्रा अमीनो एसिड्स को उठा करके तोड़ देता है। जब वो तोड़ता है तो फिर कुछ नाइट्रोजन कंटेनिंग आप बोल सकते हो कि कंपाउंड्स बन जाते हैं, जैसे कि अमोनिया, ठीक है। एक्चुअली बेटा होता ये है कि प्रोटीन्स को तोड़ने से जो अमीनो एसिड्स बनते हैं ना, उन अमीनो एसिड्स में भी क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। तो जब लिवर एक्स्ट्रा अमीनो एसिड्स को तोड़ता है तो नाइट्रोजन, ऑब्वियसली बात है, नाइट्रोजन को कैरी करने वाले या नाइट्रोजन रिच कंपाउंड्स जो हैं, भाई किसी चीज़ को आप तोड़ोगे तो कुछ ना कुछ तो बनेगा ना। तो जब लिवर एक्स्ट्रा अमीनो एसिड्स को तोड़ता है तो कुछ नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स बन जाते हैं, जैसे कि अमोनिया बन गया, यूरिया बन गया। तो बेटा इन नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स को ही हम क्या बोलते हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट बोलते हैं, क्योंकि ये जो यूरिया, यूरिक एसिड, ये जो अमोनिया वगैरह बनते हैं ना बेटा हमारी बॉडी में, ये कचरा है हमारी बॉडी के लिए, ये नाइट्रोजनस वेस्ट हैं, इनको बॉडी से बाहर निकालना ज़रूरी होता है। तो बॉडी में, लिवर में क्या हुआ, एक्स्ट्रा अमीनो एसिड्स गए, उनको तोड़ा गया, नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स बने जैसे कि urea, uric acid and ammonia. ये सब क्या है, गंदगी है, कचरा है, इसको बॉडी से बाहर निकालना होता है और इसीलिए अपन इन सबको क्या बोलते हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट बोलते हैं। अब ये नाइट्रोजनस वेस्ट बॉडी से बाहर निकलेगा कैसे बेटा, तो लिवर ने नाइट्रोजनस वेस्ट बना तो दिया, अब वो ये नाइट्रोजनस वेस्ट उठा करके दे देगा किसको, तुम्हारे ब्लड को। ब्लड क्या करेगा, ब्लड लेकर के जाएगा वो नाइट्रोजनस वेस्ट किडनीज के पास। किडनीज पता है क्या करेंगी, किडनीज काम करेंगी फिल्ट्रेशन का, कि ब्लड में जो भी नाइट्रोजनस वेस्ट है उस नाइट्रोजनस वेस्ट को किडनी ब्लड से बाहर निकाल करके अपने पास रख लेंगी। अब बेटा वेस्ट तो वेस्ट है, कचरा तो कचरा ही है। तुम्हारे घर के सामने से कचरा की जो गाड़ी होती है नगर निगम वाले, वो तुम्हारे घर का कचरा लेकर के चले जाते हैं। वो कचरा तुम्हारे घर से तो चला गया है, नगर निगम की गाड़ी में आ गया, लेकिन अल्टीमेटली बेटा है तो वो कचरा ही ना। नगर निगम की गाड़ी भी क्या करेगी, उस कचरे को डंपिंग यार्ड में फेंक के आएगी कि नहीं फेंक के आएगी। तो किडनीज के पास जो बेटा ब्लड से निकल करके नाइट्रोजनस वेस्ट आ गया है, वो नाइट्रोजनस वेस्ट किडनी से भी बाहर निकलना चाहिए। और इसीलिए किडनीज क्या करती हैं, उस नाइट्रोजनस वेस्ट को पानी के साथ मिक्स कर देती हैं, एक मिश्रण बना देती हैं, और उसी मिक्सचर को हम बोलते हैं यूरिन। बोले तो सुसु, वो जो अपन यूरिनेट करते हैं ना, जब अपन सुसु करते हैं, वो क्या है बेटा? बॉडी का एक तरीका होता है बॉडी के मेटाबॉलिक नाइट्रोजनस वेस्ट को, टॉक्सिक वेस्ट को बाहर निकालने का। अगर ये नाइट्रोजनस वेस्ट बॉडी के बाहर नहीं गया बेटा तो हमारे लिए चीज़ें बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएंगी। अब तुम्हें पूरा लिंक समझ में आया। Biology बहुत इंटरेस्टिंग है, इट्स जस्ट दैट कि आपको सही तरीके से पढ़ना आना चाहिए, लिंक आपको बिठानी आनी चाहिए कि लिवर में बन गया नाइट्रोजनस वेस्ट, क्योंकि एक्स्ट्रा अमीनो एसिड्स को ठिकाने लगाना था। अब वो नाइट्रोजनस वेस्ट कहाँ जाएगा? ब्लड में जाएगा। ब्लड से कहाँ जाएगा? किडनीज में जाएगा। किडनीज क्या करेंगी? नाइट्रोजनस वेस्ट को ब्लड से बाहर निकालेंगी, उसको पानी में मिला करके क्या करेंगी? यूरिन बना देगी। फिर वो यूरिन किडनी से कहाँ आएगी? हमारे यूरिनरी ब्लैडर में, और फिर वहां से हम क्या करेंगे? रिलीज कर देंगे। यानी कि कुल मिलाकर के जो नाइट्रोजनस वेस्ट है उसको आना तो ब्लड में ही है ना, मतलब लिवर ने बना दिया वेस्ट, अब वो कहाँ आएगा? नाइट्रोजनस वेस्ट वो ब्लड में आएगा। ब्लड में कहाँ आएगा? तो ब्लड का जो प्लाज्मा है उसमें आकर के वो ऐसे डिसॉल्व हो जाएगा। बात आई समझ में कि नहीं? ठीक है कि लिवर से निकल करके नाइट्रोजनस वेस्ट किडनीज के पास जाना, तो तुमको क्या लगता है वो उसे फेंक के देगा क्या कि लो किडनीज ले लो नाइट्रोजनस वेस्ट? नहीं, ब्लड बोलता है कि भैया मेरा तो सबसे व्यवहार है, मैं तो जा ही रहा हूँ किडनीज के पास, दो मुझे मैं ले जाऊंगा। तो ब्लड का जो प्लाज्मा होता है बेटा, उसमें जो इतना सारा पानी होता है, उसी पानी में क्या होगा? नाइट्रोजनस वेस्ट पड़ा हुआ तुमको मिलेगा। तो यहां पर मैं लिख देती हूँ नाइट्रोजनस वेस्ट। उसके अलावा जो अपन खाना खाते हैं बेटा, उससे क्या बनता है? गुल्लू बनता है, ग्लूकोज मतलब कि, है ना, अमीनो एसिड्स वगैरह बनते हैं, मतलब कि ये सारे न्यूट्रिएंट्स बनते हैं। तो ये न्यूट्रिएंट्स भी कहाँ बेटा? ब्लड में पाए जाएंगे। ब्लड में कहाँ? तो उसके प्लाज्मा में जो इतना सारा पानी है ना, उस पानी में तुमको ये पड़े हुए मिलेंगे। भाई तुमने खाना खाया, तुम्हारे इंटेस्टाइन में क्या हुआ? वो डाइजेस्ट हो गया। अब जो न्यूट्रिएंट्स बने जैसे कि ग्लूकोज, अमीनो एसिड्स वगैरह, ठीक है, ये सब कहाँ जाने हैं? ये सब जाने तुम्हारे इंटेस्टाइन से निकल करके तुम्हारे बॉडी के सेल्स के पास। लेकिन कैसे, किसके थ्रू? तो ब्लड बोलता है कि भैया मैं तो हर एक बॉडी सेल के पास जाता हूँ, तो मुझे दे दो ग्लूकोज, मुझे दे दो अमीनो एसिड्स, मुझे दे दो न्यूट्रिएंट्स, मैं वहां पहुंचा दूंगा। तो ब्लड का जो प्लाज्मा है ना बेटा, उसी में आपको ये सब कुछ देखने को मिलेगा, vitamins, hormones, gases, nitrogenous waste, nutrients, उसके अलावा सॉल्ट्स, आयंस वगैरह, ठीक है, ये सब कुछ आपको कहाँ देखने को मिलेगा? एंजाइम्स, क्योंकि इतनी केमिकल रिएक्शंस होंगी बॉडी में तो कुछ कुछ एंजाइम्स भी होते हैं। ये सब कुछ आपको कहाँ देखने को मिलेगा बेटा? ब्लड के प्लाज्मा में देखने को मिलेगा। और वो सब भी क्या कर रहे हैं बेटा, ये मिल करके केवल एक परसेंट हिस्सा बना रहे हैं अदर सब्सटेंसेस का। बाकी जो सिक्स टू एट परसेंट होते हैं बेटा, वो क्या होते हैं? प्रोटीन्स, जिनको अपन बोलते हैं प्लाज्मा प्रोटीन्स। बात समझ में आई कि नहीं?
क्या बोल दिया मैंने भाई, कुछ ऐसा बड़ा नहीं बोल दिया है मैंने, बस इतना आपको बताया है कि ब्लड का जो मैट्रिक्स है उसको अपन बोलते हैं प्लाज्मा। 90 से 92% तक वो बना होता है किसका, पानी का। रिमेनिंग 8 टू 10% उसमें क्या होते हैं, अदर सब्सटेंसेस। अदर सब्सटेंसेस में भी मेजरली कौन होते हैं, 6 टू 8% प्लाज्मा प्रोटीन्स, और रिमेनिंग जो 1% होता है बेटा उसमें ही आते हैं सारे सॉल्यूट्स जो ब्लड के प्लाज्मा में पड़े हुए तुमको मिलेंगे। अब ये प्रोटीन्स कौन से होते हैं बेटा, तीन प्रोटीन्स के नाम लिख रही हूँ, याद कर लो, नहीं तो टेंथ में जाकर के याद करने ही पड़ेंगे। एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन एंड फिब्रिनोजन। और ये जो फिब्रिनोजन है ना बेटा, यही होता है जो, अ, प्लेटलेट्स के, अ, आप बोल सकते हो कि उकसाने पर फिब्रिनोजन फाइबर्स बनाता है और क्लॉट फॉर्मेशन होता है अल्टीमेटली। अपन ने क्या पढ़ा कि प्लेटलेट्स क्या करते हैं, ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं। कैसे? तो ये प्लेटलेट्स जाकर के बेटा एक तरीके से फिब्रिनोजन को उकसाते हैं। तो फिब्रिनोजन क्या करता है, अपने एक्टिव फॉर्म में आता है, फिब्रिन में कन्वर्ट होता है, उसके फाइबर्स बन जाते हैं और फिर वही फाइबर्स क्या करते हैं, डेड सेल्स को ट्रैप करके क्लॉट फॉर्मेशन करते हैं। मतलब कि ये आगे जाकर के क्या बनाएगा, ब्लड में फाइबर्स बनाएगा, जिससे कि क्या होगी, ब्लड क्लॉटिंग होगी। ठीक है, तो ये पूरा बेटा प्लाज्मा के बारे में कि ये ब्लड का मैट्रिक्स है, इसमें इतना सारा पानी है। 8 टू 10% क्या होते हैं, अदर सब्सटेंसेस, जिसमें कि 1% क्या है, ये सारे सॉल्यूट्स हैं जो प्लाज्मा में डिसॉल्व रहेंगे। बाकी 6 टू 8% क्या होते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन्स। कौन से? तीन, albumin, globulin and fibrinogen. Clear? चलो, तो इतना ही बेटा मुझे आपको बताना था। अच्छा हाँ, एक और चीज, प्लाज्मा का कलर। प्लाज्मा का बेटा कलर क्या होता है, देखो मैंने लिखा तो पर मतलब लिखा उसी कलर से है, बट मैं बताना भूल गई बेटा। प्लाज्मा का कलर होता है pale yellow, pale yellow in colour. Pale yellow का मतलब आ, अच्छा इसको अपन स्ट्रॉ कलर्ड भी बोलते हैं, और you can say straw coloured. Straw का मतलब होता है भूसा, जैसे कि भूसे का कलर होता है ना, वैसे होता है प्लाज्मा का कलर। अब तुम लोग बोलोगे कि मैम भूसा आज तक नहीं देखा जिंदगी में, तो कैसे समझ में आएगा? तो ये देखो बेटा, ये है, ये है ब्लड का प्लाज्मा। आप बोलोगे कि मैम जब हमें खून निकलता है तो खून का रंग तो क्या होता है, लाल होता है। आपने बोला कि इसमें इतना सारा प्लाज्मा है, प्लाज्मा जो है वो ब्लड का 55% तक का हिस्सा बना रहा है, और प्लाज्मा का कलर क्या है, ये है। तो जब कभी खून निकलता है तो खून रेड क्यों दिखता है? अगर उसमें इतना सारा प्लाज्मा है तो फिर प्लाज्मा ऐसे निकलता हुआ दिखना चाहिए ना, मतलब येलो कलर का कुछ ऐसा निकलता हुआ दिखना चाहिए, क्यों नहीं दिखता? इसलिए नहीं दिखता बेटा क्योंकि प्लाज्मा तो है, लेकिन प्लाज्मा के साथ साथ क्या है, प्लाज्मा के साथ साथ बेटा आरबीसीज भी तो है ना, फॉर्म्ड एलिमेंट्स भी तो है ना, जो अपना इंटरफेरेंस दिखाएंगे।
अच्छा, एक और चीज़ दिमाग में आ रही होगी कि मैम ये जो ब्लड के जो कंपोनेंट्स होते हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, प्लाज्मा, ये कैसे पता चला देखने में? क्योंकि जब खून निकलता है तब तो दिखता नहीं कि ये देखो ये प्लाज्मा, ये आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, ऐसा तो कुछ नहीं दिखता। तो मैम ये ब्लड के जितने कंपोनेंट्स होते हैं इनको अपन हम सेपरेट कैसे कर पाते हैं? तो इसका तरीका होता है बेटा सेंट्रीफ्यूज करने का, मतलब कि ब्लड को टेस्ट ट्यूब में भरो, एक सेंट्रीफ्यूज करने की मशीन आती है। सेंट्रीफ्यूज का मतलब ये होता है बेटा कि हाई स्पीड पर क्या करते हैं, घुमाते हैं, रोटेट करते हैं, ठीक है। तो ब्लड को एक टेस्ट ट्यूब में भरो, उसको आप उस मशीन में रख दो, वो क्या करेगी, तेज़ी के साथ ब्लड को जो है ना सेंट्रीफ्यूज करेगी, मतलब कि घुमाएगी, रोटेट करेगी। और फिर क्या होगा, अपनी अपनी डेंसिटी, अपने अपने वजन के हिसाब से क्या होगा, ब्लड के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो सेपरेट हो जाएंगे। सबसे हल्का होता है क्या, प्लाज्मा। तो यहाँ पर देखो आपको सबसे ऊपर क्या देखने को मिलेगा, सबसे ऊपर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ये देखो प्लाज्मा। ये ब्लड को बेटा सेंट्रीफ्यूज करके जो रिजल्ट आया ना, ये आपको वो दिखाया गया है कि सबसे ऊपर देखो क्या हुआ है, उसका प्लाज्मा, मतलब होता है ना कि जैसे कि अपन ने तेल और पानी मिलाया, ठीक है, और अच्छे से मिक्स कर दिया, कुछ देर के लिए छोड़ दिया, तो फिर क्या होगा, तेल ऊपर आ जाएगा और पानी नीचे आ जाएगा। तो वैसे ही क्या होता है, अगर अपन ब्लड को ऐसे तेज़ी के साथ क्या करते हैं, सेंट्रीफ्यूज करते हैं ना, तो ब्लड के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो अपने अपने हिसाब से क्या करते हैं, अलग हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। तो ऊपर आ जाता है क्या, प्लाज्मा, ये देखो पेल येलो कलर का है, स्ट्रॉ कलर का है। नीचे आपको जो यहाँ पर दिख रहा है ये बेटा क्या है, पूरा आरबीसी, ये सब क्या है, रेड ब्लड सेल्स हैं, ठीक है। और in between plasma and red blood cells एक आपको बफी जोन देखने को मिलता है, ये दिख रहा है, ये वाला, ये वाला, ये ये होता है बफी जोन, या इसको बफी कोट भी बोलते हैं। यहाँ पर मिलते हैं प्लेटलेट्स एंड डब्ल्यूबीसीज। कभी अगर आपने सुना हो कि किसी को खून की ज़रूरत है, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है बेटा कि अगर किसी को खून की ज़रूरत है तो उसको हमेशा पूरा का पूरा खून चढ़ाया जाएगा। देखेंगे कि अगर इसके खून में प्लेटलेट्स की कमी है तो केवल प्लेटलेट्स भी चढ़ाई जाती हैं। अगर किसी ने बोला कि भाई डब्ल्यूबीसी कम हो रहा है तो उसको क्या करते हैं, अलग से डब्ल्यूबीसी चढ़ाए जाते हैं। मतलब कि अगर खून की कमी है तो मतलब अगर ब्लड में किसी एक कंपोनेंट की कमी है तो उसको अपन क्या कर सकते हैं, सिर्फ एक कंपोनेंट भी चढ़ा सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से ब्लड के सारे कंपोनेंट्स अलग-अलग हो जाते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन से। सबसे ऊपर क्या आता है, प्लाज्मा, नीचे आरबीसीज, और बीच में जो बफी जोन होता है वो उसमें क्या होता है, प्लेटलेट्स एंड डब्ल्यूबीसीज होते हैं, ठीक है। चलो हाँ जी, इतना मुझे आपको पढ़ाना था किसके बारे में, प्लाज्मा के बारे में। अब अपन बात करते हैं, आ जाओ किसकी बेटा, ये ब्लड सेल्स की, डब्ल्यूबीसीज, आरबीसीज एंड प्लेटलेट्स। सबसे पहले मैं आपको पढ़ाती हूँ आरबीसीज के बारे में, आ जाओ। अब अपन बात कर रहे हैं फॉर्म्ड एलिमेंट्स की, इसमें भी अपन सबसे पहले बात करते हैं आरबीसीज की। पूरा नाम क्या होता है बेटा? रेड ब्लड सेल्स। इनको एक और नाम से जाना जाता है इरिथ्रोसाइट्स, इरिथ्रोसाइट्स, ठीक है। आरबीसीज का फुल फॉर्म होता है रेड ब्लड सेल्स और इनका एक और नाम होता है एरिथ्रोसाइट्स। इनका नंबर बेटा ब्लड में बहुत ज्यादा होता है। कितना होता है? 5 टू 5.5 मिलियन आरबीसीज होते हैं पर मिलीमीटर क्यूबिक ऑफ ब्लड में। जो बोल रहे हैं ना कि 45 में से 44% हिस्सा कौन बना देते हैं? आरबीसीज बना देते हैं, तो वो ऐसी थोड़ी ना बना देते हैं। पर मिलीमीटर क्यूबिक ऑफ ब्लड में बेटा जरा देखो 5 से 5.5 मिलियन आरबीसीज होते हैं। अच्छा, इन ब्लड सेल्स को अपन रेड क्यों बोलते हैं? क्योंकि वाकई में बेटा ये रेड कलर के होते हैं, they are red in colour, red in colour, इसीलिए इनको अपन क्या बोलते हैं? आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स बोलते हैं। अब सवाल ये है कि मैम ये रेड कलर के क्यों होते हैं? क्योंकि इनके अंदर पाया जाता है एक रेड कलर का आयरन कंटेनिंग पिगमेंट जिसको अपन बोलते हैं हीमोग्लोबिन। तुम तो बस ऐसा समझो ना कि तुम्हारे पास एक पॉलिथिन है, ठीक है, ट्रांसपेरेंट वाली पॉलिथिन है, उस पॉलिथिन में बेटा यदि मैं रूह अफ़ज़ा डाल दूं, रूह अफ़ज़ा का कलर तुमको पता है ना रेड कलर का होता है ना, तो अगर मैं ट्रांसपेरेंट पॉलिथिन में रूह अफ़ज़ा डाल दूं रेड कलर का, रोज सिरप डाल दूं, तो क्या होगा? उस पूरी पॉलिथिन का कलर रेड या ऐसा पिंकिश नहीं हो जाएगा? अगर मैं आ, किसी पॉलिथिन में खस का शरबत डाल दूं, खस मतलब तुम लोगों ने वो नहीं देखा होगा खस का शरबत, आ, चलो ठीक है, आ, मैं एक ट्रांसपेरेंट पॉलिथिन में यदि ऑरेंज कोई ड्रिंक आती है ना, टैंग और ये सब वगैरह, ठीक है, वो डाल दूँ तो क्या होगा? उस पूरी पॉलिथिन का जो कलर है वो ऑरेंज नहीं हो जाएगा क्या? होगा कि नहीं होगा? तो यहाँ पर भी ऐसी है कि जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं बेटा, उनके अंदर जैसे कि ये ब्लड सेल है, इसके अंदर पाया जाता है क्या? रेड कलर का पिगमेंट, रेड कलर का बेटा आयरन कंटेनिंग पिगमेंट पाया जाता है। तो इसलिए क्या होता है, सेल का जो कलर है वो भी रेड हो जाता है। जैसे कि पॉलिथीन का कलर रेड, मतलब पॉलिथीन का कलर डिपेंड करता है कि उसके अंदर कौन सा सोल्यूशन है, वैसा हो जाता है। वैसे ही ब्लड सेल का भी कलर क्या होता है बेटा, रेड हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर क्या होते हैं, रेड कलर, रेड कलर का आयरन कंटेनिंग पिगमेंट यानी कि हीमोग्लोबिन होता है, ठीक है। So they are red in colour, ये हो गया। उसके अलावा दे कंटेन, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ कि दे कंटेन They contain red coloured, कुछ ज़्यादा ही पतला हो गया, red coloured iron, iron containing pigment haemoglobin. Short में नहीं लिख रही हूँ, हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो आरबीसीज के अंदर बेटा एक रेड कलर का पिगमेंट होता है, आयरन जिसमें पाया जाता है अंदर, ठीक है। मतलब वो जो पिगमेंट है ना हीमोग्लोबिन, उसमें आयरन होता है। अब आई बात समझ में? तो आरबीसीज के अंदर पाया जाता है क्या, रेड कलर का पिगमेंट हीमोग्लोबिन, और उस पिगमेंट के कारण ही क्या होता है, आरबीसीज का जो कलर है वो रेड हो जाता है, ठीक है। अच्छा, अब शेप की यदि हम बात करें बेटा तो शेप कैसा होता है, बाय कॉन्केव होता है। बाय कॉन्केव मतलब दोनों ही तरफ से अंदर की तरफ धसा हुआ। जैसे कि अगर आपने एल्पेनलीबे टॉफ़ी खाई हो, आई होप अभी भी आती हो, मुझे नहीं पता, मैंने बहुत दिन से नहीं खाई है, लेकिन हाँ मेरे बचपन में तो एल्पेनलीबे टॉफ़ी चलती थी। तो एल्पेनलीबे टॉफ़ी अगर आपने कभी खाई हो तो आपने देखा होगा वो दोनों ही साइड से ऐसी चपटी सी होती है। जैसे कि ये देखो, ये है आपकी एल्पेनलीबे, तो ये दोनों ही साइड से कुछ इस तरीके से ऐसे अंदर की तरफ धसी हुई रहती है ये। तो इस शेप को अपन बोलते हैं बेटा क्या, बाय कॉन्केव, कि दोनों ही तरफ से क्या है, देखो ऐसी गुफा बनी हुई है, धसा हुआ है अंदर स्ट्रक्चर, ठीक है। तो कुछ इस शेप की दिखती है क्या, इस शेप के होते हैं क्या हमारे आरबीसीज, यानी कि red blood cells, biconcave, दोनों ही तरफ से अंदर की तरफ ऐसे धसा हुआ। मैं आपको पिक्चर भी दिखा देती हूँ, ऐसी बात नहीं है। ये देखो, यहाँ पर आपको बहुत सारे आरबीसीज देखने को मिले होंगे, मतलब दिख रहे होंगे यहाँ पर आपको, ठीक है। और यहाँ पर देखो इनका शेप दिख रहा होगा, ये देखो किस तरीके से ये दिख रहा है, ऐसा डिप्रेशन सा, ऐसा गड्ढा सा दिख रहा है। वे मतलब यहाँ पर तो फिर भी आपको आरबीसी का केवल एक ही सरफेस दिख रहा है, वो भी कैसा यहाँ से अंदर की तरफ धसा हुआ है। आप इसका ऑपोजिट सरफेस देखोगे ना तो वो भी क्या होगा, ऐसे ही अंदर की तरफ धसा होगा। तो ऐसे शेप को अपन क्या बोलते हैं, बाय कॉन्केव बोलते हैं। अच्छा, अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि मैम ऐसे धसे हुए सेल्स हैं ये, तो इनके अंदर जो न्यूक्लियस होता है उसका क्या होगा? भाई कोई चीज़ अंदर की तरफ तभी धसी रह सकती है ना जब अंदर क्या हो, खाली हो, न्यूक्लियस ना हो सेल के अंदर। तो बेटा वाकई में इनके पास न्यूक्लियस नहीं होता, no nucleus. Red blood cells ऐसे सेल्स होते हैं जिनके पास न्यूक्लियस नहीं होता है। मतलब ऐसा नहीं कि बचपन से नहीं होता, मतलब बचपन मतलब कि जब ये जो आरबीसीज जो होते हैं ना बेटा, जब ये यंग होते हैं तो इनके पास इनका आप बोल सकते हो कि न्यूक्लियस होता है, बट जैसे जैसे ये मैच्योर होते जाते हैं ना सेल्स, ये अपना न्यूक्लियस खो देते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम ये क्या पगले सेल्स हैं, हैं अच्छे खासे बचपने में इनके पास न्यूक्लियस था, लेकिन जैसे जैसे ये बड़े होने लग गए, मैच्योर होने लग गए, इन्होंने अपना न्यूक्लियस ही उठा करके खो दिया। हाँ, पर क्यों? क्योंकि बेटा ये जो आरबीसीज है ना, इनका मकसद कुछ और है बॉडी में रह करके करना। मतलब आप ये समझ लो कि आरबीसीज को हम बोलते हैं, इन रेड ब्लड सेल्स को हम बोलते हैं कि भैया सुनो, अगर तो तुम्हारे अंदर ज़्यादा दिन तक न्यूक्लियस नहीं रहा तो फिर तुम सेल्स तो मर जाओगे। तो ये बोलते हैं कि मैम कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप हमारा लाइफ स्पैन भले ही कम कर दो, भले ही आप हमको केवल 120 डेज दो जीवन के रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए, हमें काफ़ी है, लेकिन हम जिस मकसद से यहाँ आए हैं हम उस मकसद को करेंगे। हमें फ़र्क नहीं पड़ता कि बिना न्यूक्लियस के हमारा जो लाइफ स्पैन है वो छोटा या बड़ा है, हमें फ़र्क नहीं पड़ता। तो लिटरली बेटा यही होता है कि इनका जो लाइफ स्पैन है वो होता है 120 डेज का। अपने स्टमक के पीछे एक छोटी सी वो होती है ऑर्गन जिसको अपन बोलते हैं स्प्लीन। 120 डेज के बाद, मतलब जैसे कि कोई सपोज कुछ आरबीसीज हैं, ठीक है, उनका 120 डेज का जो लाइफ स्पैन है जैसे वो ख़त्म होता है तो वो आरबीसीज कहाँ जाते हैं, स्प्लीन में जाते हैं, और स्प्लीन में जा कर के उन आरबीसीज को तोड़ दिया जाता है, मतलब कि डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। अब आप बोलोगे कि मैम आरबीसीज का जो लाइफ स्पैन है वो 120 डेज का है, ऐसे तो फिर जब से हम पैदा हुए हैं तब से हमारे अंदर तो आरबीसीज होने नहीं चाहिए। तो बेटा नए आरबीसीज पैदा भी तो होते जाते हैं ना, मर रहे हैं 120 डेज के बाद ये मर जाएंगे, लेकिन उन, उन, उनकी जगह पे फिर नए आरबीसीज आ भी तो जाते हैं ना, तो चिंता की बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो हाँ, बाय कॉनकेव इनका शेप होता है और इनके अंदर न्यूक्लियस नहीं होता, और बेटा माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं होता है ना, so no nucleus and mitochondria. Mitochondria हम इनको बोलेंगे कि भैया मर जाओगे बिना न्यूक्लियस के, तो ये बोलते हैं कि हाँ चलो ठीक है मर जाएंगे लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो इनका जो लाइफ स्पैन है बेटा वो कितना होता है, 120 डेज का होता है, बस ये इतना ही जीवन बिताएंगे, इसके बाद में निकल लेंगे, इनकी जगह पे नए आरबीसीज आ जाते हैं। तो बाय कॉन्केव शेप इनका क्यों हो पाया बेटा, क्यों ये अंदर की तरफ से ऐसे धंसे हुए रहते हैं दोनों तरफ से, क्योंकि अंदर न्यूक्लियस नहीं है उस कारण, ठीक है। लेकिन हाँ, न्यूक्लियस नहीं अंदर, इसका मतलब ये नहीं कि अंदर कुछ भी नहीं होगा। अरे ये होगा ना हीमोग्लोबिन, ये होगा बढ़िया चकाचक हीमोग्लोबिन <coughs> जिसके कारण इनको क्या मिलता है, रेड कलर मिलता है। अच्छा, अब आप बोलोगे कि मैम आपने कहा कि आरबीसीज जो होते हैं ये अपना न्यूक्लियस खो देते हैं क्योंकि इनका जो मकसद है बॉडी में रह करके कुछ करने का वो अलग ही है, इनको फ़र्क नहीं पड़ता न्यूक्लियस से, इनके लाइफ स्पैन से, इनका कुछ अलग ही मकसद है। तो मैम इनका मकसद क्या होता है बेटा, मकसद मैं आपको बताती हूँ कि आरबीसीज हमारे लिए ज़रूरी क्यों है। पहली बात तो आरबीसीज के पास क्या होता है, ये हीमोग्लोबिन होता है, और ये जो बेटा हीमोग्लोबिन है ना, ये मतलब बड़े काम का पिगमेंट होता है। इसके बिना आप ये समझ लो कि लंग्स से हमारे बॉडी सेल्स के पास इतने सारे बेटा बॉडी सेल्स हैं ना, सर पर हैं, हाथ में, मतलब हर कहीं तो बॉडी सेल्स ही है ना। तो इस पिगमेंट के बिना, इस हीमोग्लोबिन के बिना, आरबीसीज के बिना आ, हमारे जो फेफड़े हैं उनमें जो ऑक्सीजन आ जाती है, जब हम बेटा जब हम इनहेल करते हैं, सांस अंदर लेते हैं, तो हमारे लंग्स में क्या होता है, एल्वियोलाई में क्या होता है, ऑक्सीजन आ जाती है, ठीक है। तो अगर ये ना हो ना तो वो ऑक्सीजन हमारे बॉडी के सेल्स के पास जल्दी ना पहुंच पाए। मैं ये तो नहीं बोलूंगी कि बिना हीमोग्लोबिन के ऑक्सीजन पहुंच ही नहीं पाएगी, पहुंचेगी, बट बेटा एक मॉलिक्यूल को, ऑक्सीजन के एक मॉलिक्यूल को बिना हीमोग्लोबिन की मदद के यदि लंग्स से पहुंचना है कहाँ तक, टो के सेल तक, मतलब पैर के सेल तक, तो बेटा तीन साल लग जाएंगे। क्यों? अगर हीमोग्लोबिन नहीं होगा ना तो ऑक्सीजन क्या करेगी, डिफ्यूजन के थ्रू डिफ्यूज होते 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 कहाँ से कहाँ पहुंचेगी, फेफड़ों से पैरों के मतलब अंगूठे के सेल के पास पहुंचेगी, तो उसमें तीन साल लग जाएंगे। तो आप खुद ही बताओ बेटा कि कोई भी सेल इतना इंतजार करेगा क्या? सेल्स तो चिल्लाते रहते हैं लगातार कि ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। इसका मतलब ये कि लंग्स से बेटा बॉडी सेल्स तक ऑक्सीजन बहुत ही क्विकली सप्लाई करनी होती है। आराम का मामला नहीं होता है यहाँ पर कि तीन साल लग गए, चार साल लग गए, कोई दिक्कत की, पंचवर्षीय योजना यहाँ पर नहीं बनती है। बहुत ही एफिशिएंट और बहुत ही क्विक सप्लाई होनी चाहिए ऑक्सीजन की लंग्स से बॉडी सेल्स के पास, क्योंकि बॉडी सेल्स को ऑक्सीजन की बहुत रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि बॉडी सेल्स को सेलुलर रेस्पिरेशन करना होता है, एनर्जी बनानी होती है, ठीक है। तो इसमें ये हीमोग्लोबिन क्या करता है पता है, लंग्स में आ गई ऑक्सीजन, ठीक है। अब आपको ये तो पता ही है कि ब्लड में आ, मतलब जैसे कि सपोज ये क्या है, एल्वियोलाई है, मतलब एल्वियोलस है, ठीक है। और ये क्या है, ये मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ ना, ये क्या है आपकी ब्लड कैपिलरी है। इसमें क्या हो रहा है, ब्लड फ्लो हो रहा है। तो ब्लड बोलेगा कि भैया तुम कहाँ जाओगे ऑक्सीजन को लेकर के, ठीक है, हम जा रहे हैं बॉडी के ये वाले सेल के पास, तो एक काम करो ऑक्सीजन हमें दे दो। यानी कि ऑक्सीजन कहाँ से आ जाएगी बेटा, एल्वियोलाई से, लंग्स से ये ऑक्सीजन कहाँ आ जाएगी, ये आ जाएगी ब्लड में। अब ब्लड में क्या होता है, आरबीसीज, आरबीसीज में क्या होता है, हीमोग्लोबिन। ये हीमोग्लोबिन पता है क्या करेगा, ये हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का ऐसे हाथ पकड़ लेगा और इसको हाथ पकड़ करके हर एक बॉडी सेल तक डिस्ट्रीब्यूट करवा देगा फटाफट। ऐसा नहीं है कि ऑक्सीजन खुद नहीं पहुंच पाएगी, पहुंचेगी लेकिन बहुत <coughs> लंबा टाइम लगेगा। तो जैसे ही लंग्स से निकल करके ऑक्सीजन आती है कहाँ, ब्लड में, ब्लड में होते हैं आरबीसीज, आरबीसीज में होता है हीमोग्लोबिन पिगमेंट। वो पिगमेंट क्या करेगा, ऐसे पकड़ेगा ऑक्सीजन का हाथ और उसको फटाक से क्या करेगा, हर एक बॉडी सेल तक डिलीवर करवा देगा। तो ये ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट का बेटा काम करता है, ऑक्सीजन को सप्लाई करता है लंग्स से कहाँ तक, बॉडी के सेल्स तक, एफिशिएंट सप्लाई बनाता है ये, इसीलिए ये ज़रूरी है, इसीलिए आरबीसीज हमारे लिए ज़रूरी है और इसीलिए आरबीसीज का नंबर ज़्यादा है। आप तो ये समझ लो कि आरबीसीज क्या होते हैं, आरबीसीज के अंदर ये जो हीमोग्लोबिन पिगमेंट होता है ये क्या होते हैं, ये एक तरीके के ऑटो होते हैं या ये वो टैक्सी होती है, ओला होती है, ओला, ओला कैब।
ठीक है, कि जैसे अगर हमको अपने डेस्टिनेशन पर जल्दी पहुंचना है तो हम क्या करेंगे, फटाफट कैब बुक करेंगे, उसमें बैठेंगे और चले जाएंगे, है ना। तो वैसे ही ऑक्सीजन का भी होता है कि ऑक्सीजन क्या करेगी, जैसे ही लंग्स में आएगी, लंग्स से कहाँ ब्लड में आएगी, फटाफट क्या करेगी, मतलब जैसे ही ऑक्सीजन लंग्स से निकल करके ब्लड में आएगी, फटाफट क्या करेगी, वो अपने लिए कैब बुक करेगी। कैब मतलब ब्लड में जो आरबीसीज होते हैं उनमें जो हीमोग्लोबिन पिगमेंट होता है उसमें जा करके बैठ जाएगी, हाथ पकड़ लेगी, मतलब ऑक्सीजन जो है आरबीसीज में जा करके बैठ जाएगी और आरबीसीज के अंदर जो हीमोग्लोबिन होता है उसका हाथ पकड़ लेगी और उसके बाद में तेजी के साथ क्या होगा, आरबीसीज जा करके उसको आ, हर एक बॉडी सेल तक डिलीवर कर देंगे। ठीक है, तो आप ये समझ लो कि क्योंकि हमारे बॉडी में बहुत सारे सेल्स हैं, सबको ऑक्सीजन चाहिए, वो भी जल्दी जल्दी चाहिए, और इसीलिए भाई अगर सवारी ज़्यादा हो तो कैब ज़्यादा होनी चाहिए ना, और इसीलिए आरबीसीज का नंबर क्या होता है हमारी बॉडी में बेटा, सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, चलो तो यहाँ पर मैं साइड में लिख देती हूँ कि ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट में ये हेल्प करता है, हेल्प्स इन ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट। ठीक है, तो ये पूरी कहानी होगी बेटा किसकी, आरबीसीज की। नंबर इनका देख लो, ये कलर में रेड क्यों होते हैं, क्योंकि इनके पास एक रेड कलर का पिगमेंट होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन क्या करेगा, ऑक्सीजन का हाथ पकड़ करके हर एक बॉडी सेल तक पहुंचा देगा। बाय कॉन्केव होते हैं ये शेप में, दोनों ही तरफ से अंदर की तरफ धसे हुए रहते हैं, न्यूक्लियस नहीं होता, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, और लाइफ स्पैन इनका कितना होता है, 120 डेज का होता है। ठीक है, इसके बाद में क्या होगा, स्प्लीन में जाकर के दफन हो जाएंगे। दफन क्यों बोला, क्योंकि वाकई में बेटा स्प्लीन को अपन ग्रेवयार्ड ही बोलते हैं। ग्रेवयार्ड मतलब क्या, जहाँ पर डेड बॉडीज को दफन करते हैं ना, तो वहाँ पर जाकर के इनकी हो जाती है। चलो अब अपन बात करते हैं बेटा किसकी, डब्ल्यू बी सीज की। आ जाओ, डब्ल्यू बी सीज पूरा नाम वाइट ब्लड सेल्स। इनको वाइट क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये वाइट होते हैं कलर में, they are white in colour. क्यों होते हैं वाइट इन कलर, क्योंकि इनके पास हीमोग्लोबिन नहीं होता है। और क्या भाई, आरबीसीज रेड क्यों थे, क्योंकि उनके अंदर हीमोग्लोबिन था। ये रेड क्यों नहीं है, ये सफेद क्यों है, क्योंकि इनके अंदर हीमोग्लोबिन नहीं होता। नंबर कितना होता है ये बेटा, सबसे कम होता है नंबर में, 6000 to 8000 पर मिलीमीटर क्यूबिक ऑफ ब्लड। बात आई समझ में? कहाँ तो आरबीसी थे पर मिलीमीटर क्यूबिक ऑफ ब्लड में जो है 5 से 5.5 मिलियन, मतलब 5 मिलियन से लेकर के 5.5 मिलियन तक आरबीसी पाए जाते थे, और कहाँ ये देखो केवल सिक्स टू एट थाउजेंड, मतलब सिक्स थाउजेंड टू एट थाउजेंड। ठीक है, ये न्यूक्लिएटेड सेल्स होते हैं, मतलब कि इनके पास न्यूक्लियस होते हैं, ठीक है। उसके अलावा इनका मेन फंक्शन क्या है? इम्यूनिटी प्रोवाइड करना, बोले तो डिफेंस प्रोवाइड करना कि बॉडी में कुछ भी गड़बड़ हो रही है, कोई पैथोजन आ गया, कोई जर्म आ गया, कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस आ गया, तो सबसे पहले जाकर के ये लड़ाई करेंगे उससे कि ऐसे कैसे तुम आ गए बॉडी के अंदर, तुम्हारे ऐसी ऐसी की तैसी लो, तुम्हें मार डालेंगे हम। तो बेटा बॉडी का जो डिफेंस मैकेनिज्म है ना वो यही बनाते हैं, जो बॉडी का डिफेंस सिस्टम है वो यही बनाते हैं, ये बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इसके टाइप्स आपके लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है, मैं आपको फटाफट से इसके टाइप्स बता देती हूँ बेटा। डब्ल्यू बी सीज ब्रॉडली दो कैटेगरीज में कैटेगराइज्ड होते हैं, ग्रैन्युलोसाइट्स एंड एग्रैन्युलोसाइट्स। एग्रैन्युलोसाइट्स, हाँ। देखो होता क्या है, जब अपन डब्ल्यू बी सीज को ना ऐसे माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो कुछ डब्ल्यू बी सीज ऐसे होते हैं जिनके साइटोप्लाज्म में हमें ग्रैन्यूल्स देखने को मिलते हैं, और कुछ डब्ल्यू बी सीज ऐसे भी दिखते हैं जिनके साइटोप्लाज्म में हमें ग्रैन्यूल्स नहीं दिखते हैं। तो वो डब्ल्यू बी सीज जिनके साइटोप्लाज्म में हमें ग्रैन्यूल्स देखने को मिलते हैं उन्हें हम बोल देते हैं ग्रैन्युलोसाइट्स, और वो डब्ल्यू बी सीज जिनके साइटोप्लाज्म में हमें ग्रैन्यूल्स नहीं देखने को मिलते हैं उन्हें हम बोल देते हैं ए ग्रैन्युलोसाइट्स, ठीक है। अब जो ग्रैन्युलोसाइट्स होते हैं बेटा, इनकी भी तीन कैटेगरीज होती हैं, ठीक है। कौन, मतलब इनमें तीन तरह के, इस कैटेगरी में आप ये समझ लो कि जितने भी डब्ल्यू बी सीज हैं उनको हम ब्रॉडली इन दो कैटेगरीज में उठा करके कैटेगराइज कर देते हैं। फिर जब हम बात करते हैं ग्रैन्युलोसाइट्स की, तो यहाँ पर आते हैं तीन तरह के डब्ल्यू बी सीज। नाम क्या होगा? बेजोफिल्स, बेजोफिल्स, इओसिनोफिल्स, इओ अरे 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 हम्म, इओसिनोफिल्स एंड न्यूट्रोफिल्स। क्या बोला मैंने कि ब्रॉडली दो कैटेगरीज में हमने कैटेगराइज कर दिया डब्ल्यू बी सीज को। जब हम बात करते हैं ग्रैन्युलोसाइट्स की, तो यहाँ पर आते हैं ये तीन तरह के W B Cs, basophils, eosinophils and neutrophils. याद कैसे करेंगे? एक कार्टून आता था मेरे टाइम पर, I don't know अब आता है कि नहीं आता, बेन टेन नाम का एक कार्टून आता था, बेन टेन नाम का। बेन टेन की जगह पे आप एक काम करो, ये टेन की जगह पे आप यहाँ पर लगा दो बेन जी, जैसे अपन किसी को बोलते हैं ना कि बहन जी साइड हट जाइए, तो बहन जी आप ऐसे बात कर सकते हो। बहन जी, G stands for granulocytes, B stands for basophils, E stands for eosinophils and N stands for neutrophils. तो आपको ये याद हो जाएगा कि भैया ग्रेन्युलोसाइट्स की कैटेगरी में ये तीन डब्ल्यूबीसीज आते हैं, बेसोफिल्स, इओसिनोफिल्स एंड न्यूट्रोफिल्स, ठीक है। देन ए ग्रेन्युलोसाइट्स, तो बेटा यहाँ पर जो है आपको दो तरह के सेल्स देखने को मिलेंगे, मतलब डब्ल्यूबीसीज। एक का नाम होता है मोनोसाइट्स और एक का नाम होता है लिम्फोसाइट। सबसे ज्यादा होते हैं नंबर में न्यूट्रोफिल्स, 60 टू 62% डब्ल्यूबीसीज कौन से होते हैं बेटा, न्यूट्रोफिल्स ही होते हैं, और सबसे कम होते हैं ये बेसोफिल्स, केवल 0.5 टू 1% तक, ठीक है। तो ये सारे बेटा टाइप्स होते हैं किसके, डब्ल्यूबीसीज के। ग्रेन्युलोसाइट्स, ए ग्रेन्युलोसाइट्स इस कैटेगरी में आ जाएंगे बेसोफिल्स, इओसिनोफिल्स एंड न्यूट्रोफिल्स, और ए ग्रेन्युलोसाइट्स की कैटेगरी में आ जाएंगे मोनोसाइट्स एंड लिम्फोसाइट्स, ठीक है। अब इतना डिटेल आपके सिलेबस में नहीं है, बट थोड़ा सा मैं आपको एक्स्ट्रा पढ़ा देती हूँ, इनके बेसिक बेसिक मैं आपको फंक्शन बता देती हूँ, ठीक है। जैसे ये जो न्यूट्रोफिल्स हैं बेटा, सबसे ज़्यादा होते हैं नंबर में ये डब्ल्यूबीसीज हमारी बॉडी में, हमारे ब्लड में, तो ये इस बात का भरपूर फ़ायदा उठाते हैं। कैसे? जहाँ भी कहीं इन्फेक्शन हो रहा होता है, मतलब जैसे कि सपोज बॉडी में कोई ये कोई जगह है, ठीक है, कि कोई स्पेसिफिक पार्ट में, रीजन में जो है कोई पैथोजन आया है, कोई आप बोल सकते हो कि जर्म आया है जो इन्फेक्शन कॉज कर रहा है, तो सबसे पहले साइट ऑफ इन्फेक्शन पर ये भागेंगे, क्योंकि बेटा डब्ल्यूबीसीज का काम ही है क्या, डिफेंस प्रोवाइड करना, डिफेंस मैकेनिज्म बनाना, इम्यूनिटी प्रोवाइड करना बॉडी को। तो जो भी बॉडी में पैथोजन आ रहा है उससे लड़ेगा कौन, उससे लड़ेंगे हमारे डब्ल्यूबीसीज ही। तो सबसे पहले कौन आते लड़ने के लिए, न्यूट्रोफिल्स आते हैं। जहां भी बॉडी में इन्फेक्शन हो रहा होगा सबसे पहले पहुंचेंगे न्यूट्रोफिल्स। और ये पता है पहुंच करके करेंगे क्या, ये करेंगे फेगोसाइटोसिस। बेटा ये करेंगे फेगोसाइटोसिस। अब ये मत बोलना कि मैम फेगोसाइटोसिस का मतलब नहीं पता, तो मैं अच्छे से पता है, पिछले चैप्टर में पढ़ा चुकी हूँ कि उठा करके ये क्या करेंगे, न्यूट्रोफिल्स जो भी पैथोजन होगा उसको ऐसे घेरेंगे, अपने अंदर लेंगे, और क्योंकि ये क्या है एनिमल सेल्स है तो लाइसोसोम्स वगैरह तो होंगे ही अंदर। भाई न्यूट्रोफिल्स क्या है बेटा, एनिमल सेल्स ही तो है ना, तो ये क्या करेंगे, जो भी पैथोजन होगा ना साइट ऑफ इन्फेक्शन में सबसे पहले पहुंच करके उसको ऐसे घेरेंगे, घेर करके सेल के अंदर लेंगे, और फिर सेल के अंदर जो लाइसोसोम्स होंगे उनसे ये उस पैथोजन को डाइजेस्ट करवा देंगे। मतलब कि ये बोलते हैं कि बेटा तुमको हम छोड़ेंगे नहीं, तुम ऐसे कैसे आ गए बॉडी में इन्फेक्शन कॉज करने के लिए, आओ इधर आओ तुम्हारी हम बैंड बजाते हैं। तो लिटरली बेटा यही होता है कि साइट ऑफ इन्फेक्शन पर सबसे पहले पहुंचेंगे कौन, न्यूट्रोफिल्स। फेगोसाइटोसिस करके पैथोजन को अपनी सेल, अपनी बॉडी के अंदर लेंगे, लाइसोसोम से क्या करवा देंगे, पैथोजन को डाइजेस्ट करवा देंगे। अब कभी-कभी तो क्या होता है बेटा, हम लड़ने जा रहे हैं किसी से तो ज़रूरी तो नहीं ना कि हर बार हमारी जीत हो। कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम गए हैं लड़ने के लिए और पलट करके चार चाटे हमें ही पड़ गए हों, है ना, मतलब कभी कभी पिटाई अपन को पड़ जाती है। तो इनके साथ भी ऐसे ही होता है कि सपोज ये गए हैं न्यूट्रोफिल्स लड़ाई करने के लिए पैथोजन से। अब कभी कभी होता है कि बेटा जो पैथोजन होता है ना वो इनसे ज़्यादा शक्तिशाली और बलशाली होते हैं। तो पैथोजन पता है क्या करते हैं, ये उठा करके इन्हीं को मार देते हैं कि लो तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम हमें मारने आए थे, हम तुम्हें मार देते हैं, लो। अब क्या होता है, जब भी छोटा भाई पिटता है तो वो कहाँ जाता है, अपने बड़े भाई के पास जाता है ना कि बड़े भैया उसने मुझे मारा। तो न्यूट्रोफिल्स भी पता है कहाँ जाते हैं, न्यूट्रोफिल्स जाते हैं मोनोसाइट्स के पास, क्योंकि ये क्या होते हैं बेटा, ये और बड़े सेल्स होते हैं। ये छोटा भाई, ये बड़ा भाई, तो जहाँ छोटा भाई पिटा वो जाएगा अपने बड़े भाई के पास, मतलब न्यूट्रोफिल्स जाएंगे मोनोसाइट के पास कि भैया भैया इसने मेरे को मारा, मैं गया था इसको बॉडी से भगाने के लिए बट इसने तो मुझे ही पेल दिया। तो मोनोसाइट्स क्या होते हैं बेटा, ये बड़े सेल्स होते हैं। ये बोलेंगे कि किसने मारा मेरे भाई को, किसने डैमेज पहुंचाया न्यूट्रोफिल्स को, और ये जाकर के अल्टीमेटली क्या करेंगे, उस पैथोजन को वही फेगोसाइटोसिस करके अपने अंदर लेंगे और लाइसोसोम से कटवा देंगे, मतलब डाइजेस्ट करवा देंगे। ठीक है, तो ये भी क्या करते हैं बेटा, फेगोसाइटोसिस ही करते हैं, बट ये बड़े सेल्स होते हैं। ठीक है, ये इतने आसानी से नहीं पहुंचेंगे, ये तब पहुंचेंगे जब न्यूट्रोफिल्स आकर के शिकायत करेंगे कि बड़े भैया हमको उसने मारा। साइट ऑफ इन्फेक्शन पे सबसे पहले कौन पहुंचते हैं, न्यूट्रोफिल्स ही पहुंचते हैं। ठीक है, चलो लिम्फोसाइट्स की अगर मैं तुम्हें बात बताऊं बेटा, तो लिम्फोसाइट्स पता है क्या करते हैं, they produce antibodies, they produce antibodies. अब आप बोलोगे कि मैम एंटीबॉडीज क्या होती हैं। देखो बेटा, जब अपन किसी से लड़ने जाते हैं तो अपन पूरी जंग की तैयारी करके जाते हैं कि सामने वाला इंसान, सामने वाली पार्टी से हमारा किसी भी लेवल का झगड़ा हो सकता है। हो सकता है कि केवल बातों का झगड़ा हो, हो सकता है कि केवल लात घूसों का झगड़ा हो, मतलब वो मारे तुम मारे। और ये भी हो सकता है कि सामने वाला क्या करे, हमारे ऊपर उठा करके कुछ फेंकने लग जाए, पत्थर फेंकने लग जाए। तो इसके लिए हम पूरी तैयारी के साथ जाते हैं। कैसे? हम बोलते हैं कि नहीं, हम पत्थर का जवाब ईंट से देंगे, ईंट से भी नहीं, हम बॉम्ब से देंगे। तो हम क्या करते हैं, बॉम्ब के गोले बना करके लेके जाते हैं कि अगर बात बढ़ी तो सामने वाले पर, दुश्मन पर क्या करेंगे, बॉम्ब के गोले दाग देंगे ताकि दुश्मन सेना वहीं के वहीं निकल जाएगी। यही होता है। तो बेटा कभी-कभी बॉडी में कुछ बहुत बड़े वाले क्या होते हैं, पैथोजन आ जाते हैं इन्फेक्शन कॉज करने के लिए, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस टाइप ऐसा कुछ, ठीक है। तो बॉडी क्या करती है, जो लिम्फोसाइट्स होते हैं ना बेटा, जो एक तरह के क्या होते हैं, डब्ल्यूबीसीज ही होते हैं, ये बनाते हैं बॉम्ब के गोले। ये छुप करके क्या करते हैं बेटा, बॉम्ब के गोले बनाते हैं, मतलब कि एंटीबॉडीज बनाते हैं। और जहां पैथोजन आया इनके पास, इनको इनसे उलझने के लिए, लड़ने के लिए, क्या करते हैं पता है, दूर से ही फेंक देते हैं बॉम्ब का गोला, मतलब कि एंटीबॉडी, और वो बॉम्ब का गोला बेटा फेंकेंगे तो क्या होगा, वो फटेगा और जो दुश्मन है वो वहीं ढह हो जाएगा। तो लिटरली यही होता है कि लिम्फोसाइट्स क्या करते हैं, बनाते हैं एंटीबॉडीज, और जहां पैथोजन आया ये फेंक के देते हैं उसके ऊपर क्या एंटीबॉडीज, और एंटीबॉडीज क्या करती है जाकर के पैथोजन को मार गिराती है। तो बॉम्ब के गोले मतलब क्या, एंटीबॉडीज। कौन बनाते हैं, लिम्फोसाइट्स बनाते हैं। तो एक तरीके का बेटा क्या है, ये डिफेंस मैकेनिज्म ही तो हुआ ना कि कुछ भी करके क्या करना है, साम दाम दंड भेद से हमें पैथोजन से लड़ना है, उससे जीतना है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें बेटा बेजोफिल्स और इओसिनोफिल्स की, तो इनके बारे में अभी आपके लिए जाना ज़रूरी नहीं है। टेंथ में एक बार फिर से ये सब रिवाइज करवाऊंगी, वहां पढ़ा दूंगी। अभी के लिए इतना आपके लिए काफ़ी है, बस नाम याद कर लो, है ना। बेबी स्टेप्स अपन चलेंगे कि नाम याद कर लो, बाकी जो फंक्शन होगा वो अपन देख लेंगे आगे, ठीक है। जिसके बारे में जो बताया है वो तो आपको याद कर लेना चाहिए अब तक। चलो तो बेटा ये हो गए क्या अपने डब्ल्यू बी सीज। अब अपन बात करते हैं किसकी, आखिरी टाइप ऑफ ब्लड सेल्स की, यानी कि प्लेटलेट्स। आ जाओ, प्लेटलेट्स, इनका नंबर कितना होता है, आ, डेढ़ से करीब समझ लो तीन साढ़े तीन लाख पर मिलीमीटर क्यूबिक ऑफ ब्लड। डेढ़ से तीन, चलो साढ़े तीन मान लो, लाख पर मिलीमीटर क्यूबिक ऑफ ब्लड। सबसे ज़्यादा होते हैं आरबीसीज, उनसे कम होते हैं ये प्लेटलेट्स, और सबसे कम होते हैं अपने डब्ल्यूबीसीज, ठीक है बेटा। एक्चुअली ना ये सेल के फ्रेगमेंट होते हैं, मतलब कुछ बड़े सेल्स होते हैं, उन बड़े सेल्स का मैं आपको नाम नहीं बता सकती हूँ, बस इतना समझ लो कि कुछ बड़े सेल्स होते हैं, कुछ स्पेशल टाइप के कुछ सेल्स होते हैं, वो टूटते हैं, तो वो जो टूटने से जो उनके टूटे हुए पीसेस बनते हैं ना, वही पीसेस क्या कहलाते हैं, प्लेटलेट्स कहलाते हैं। तो एक्चुअली क्या होते हैं बेटा, ये सेल के फ्रेगमेंट्स होते हैं, बड़े सेल के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं ये, ठीक है। और इनका मेन रोल आप कहाँ देखते हो, इन ब्लड क्लॉटिंग, कि ये ब्लड क्लॉटिंग करवाते हैं, क्लॉट फॉर्मेशन करवाते हैं साइट ऑफ इंजरी पर, ताकि ब्लीडिंग रुक जाए। बस इनके बारे में इतना आपके लिए जानना काफ़ी है। इनफैक्ट टेंथ में भी आपको प्लेटलेट्स के बारे में मैं इतना ही पढ़ाऊंगी। हाँ, ब्लड क्लॉटिंग कैसे होती है वो पूरा मैकेनिज्म पढ़ाऊंगी, लेकिन इतना आपके लिए जानना ज़रूरी, मतलब इनफ है नाइन्थ के लेवल पर, ठीक है। तो बेटा ये हो गया आपका पूरा ब्लड। अब फटाफट से अपन क्या करते हैं, अपन स्लाइड्स को एक बार रीड कर लेते हैं।
Fluid tissue is also known as vascular tissue. It consists of fluid matrix in which are suspended free floating cells. Matrix होगा जिसमें कि सेल्स पाए जाएंगे। The matrix is devoid of fibers. मैंने क्या बोला कि फाइबर्स नहीं पाए जाएंगे। Flows freely and is not secreted by the cells it contains. Fluid tissue includes blood and lymph. दो तरह के होते हैं fluid connective tissue, blood and lymph. फिलहाल हमने बात करी है ब्लड के ऊपर, इतना सब कुछ अपन ने पढ़ लिया है। Blood is the most important liquid connective tissue which consist of an aqueous यानी कि watery mixture of substances in solution, जिस मतलब सोल्यूशन मतलब क्या, वही प्लाज्मा वगैरह, जिसमें कि क्या होता है ब्लड सेल्स फ्लोट करते हैं freely. Blood plasma pale straw colour का होता है, फ्लूइड मैट्रिक्स जिसमें कि 90 टू 90 परसेंट क्या होता है वही पानी, बाकी अलग अलग चीज़ें हो जाएंगी, है ना। अलग अलग चीज़ों में प्रोटीन्स होते हैं जैसे कि वही एल्ब्यूमिन्स, ग्लोबुलिन एंड फिब्रिनोजन, उसके अलावा glucose, amino acids, fats, vitamins, urea, uric acid मतलब वही नाइट्रोजनस वेस्ट, एंजाइम्स, हार्मोन्स, ये सब कुछ पाया जाएगा कहाँ, प्लाज्मा में। Then comes our RBCs, they are small circular biconcave disc, nucleus नहीं होते हैं। When they mature they are about 5 to 5.5 million RBCs per millimetre cubic of blood, ठीक है। They are packed with iron rich red colour का ऑक्सीजन कैरिंग पिगमेंट जिसको अपन बोलते हैं हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन के साथ में कंबाइन होता है, बनाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन और उसको फिर हर एक बॉडी सेल तक जो है डिलीवर कर देता है। फिर आते हैं हमारे डब्ल्यू बी सीज। डब्ल्यू बी सीज थोड़े से बड़े होते हैं साइज में, न्यूक्लिएटेड सेल्स होते हैं ये, ठीक है। अच्छा हाँ, जो मैंने आपको इतने सारे टाइप्स बताए ना डब्ल्यू बी सीज के, मोनोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स, सबके पास न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस का कुछ अतरंगी शेप भी होता है कि कुछ ऐसे होंगे सेल्स जिसमें कि स्पेक्टिकल मतलब कि चश्मे के शेप जैसा क्या होगा, ऐसे न्यूक्लियस होगा। कुछ ऐसे होंगे जिसमें कि शेप जो है ना किडनी बीन जैसा होगा, कुछ में शेप कैसा होगा न्यूक्लियस का, ऐसा सर्कुलर होगा, कुछ में बहुत सारे लोब्स होंगे न्यूक्लियस में लाइक दिस। तो अलग अलग शेप के क्या होते हैं, न्यूक्लियस होते हैं, ठीक है। और सिक्स टू एट कर लेना, एक रेंज लिख लो, वो ज़्यादा सेफ रहता है। They are capable of amoeboid movement and play an important role. Amoeboid movement का मतलब क्या है, वही फेगो मतलब सूडोपोडिया निकाल करके दुश्मन को घेरना। एन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म को बनाने में। दो तरह के होते हैं ग्रेनुलोसाइट्स एंड ए ग्रेनुलोसाइट्स। जब अपन बात करते हैं किसकी, ये देखो ये सब क्या है, ये डब्ल्यू बी सीज हैं, आर बी सीज हैं, प्लेटलेट्स हैं ये, ठीक है। प्लेटलेट्स को बेटा अपन थ्रोम्बोसाइट्स भी बोलते हैं, जैसे कि आर बी सीज को अपन एरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं, वैसे ही प्लेटलेट्स को अपन थ्रोम्बोसाइट्स बोलते हैं, ठीक है। ये देखो ये मोनोसाइट है, ये बेजोफिल है, देखो इओसिनोफिल, इसका देखो न्यूक्लियस कैसा है, चश्मे के शेप जैसा है ना, स्पेक्टिकल शेप्ड। ये है लिम्फोसाइट्स और ये है न्यूट्रोफिल, ठीक है। न्यूट्रोफिल्स क्या करते हैं, ये वही फेगोसाइटोसिस करते हैं, शॉर्ट में लिख लो फेगोसाइटोसिस। इओसिनोफिल्स अभी छोड़ दो, बेजोफिल्स भी अभी छोड़ दो, अभी के लिए इतना ही काफ़ी है जो आपको मैंने पढ़ा दिया है। मोनोसाइट्स क्या करते हैं, मोनोसाइट्स ये भी फेगोसाइटोसिस ही करते हैं, फेगोसाइटोसिस ही करते हैं। बाकी लिम्फोसाइट्स क्या करते हैं? एंटीबॉडीज बनाते हैं, ठीक है। They secrete antibodies to destroy microbes and also help in healing of injuries. चलिए, फंक्शंस क्या होते हैं ब्लड के? Blood plasma serves the function of transport of nutrients. जैसा कि आपने देखा कि ब्लड प्लाज्मा में कितनी सारी चीज़ें डिजॉल्व रहती हैं, न्यूट्रिएंट्स हो गए, सॉल्ट्स हो गए, एंजाइम्स हो गए, तो इन चीज़ों के ट्रांसपोर्ट में क्या करता है बेटा? ब्लड हेल्प करता है, ठीक है। मतलब ब्लड का खुद का कोई फ़ायदा नहीं होता है कि आप सोचो कि मैम ब्लड सब चीज़ें लेकर के अपने पास रख लेता है, नहीं। ब्लड बोलता है कि भाई मुझे तो पूरी बॉडी में फ्लो करना ही है, सर्कुलेट होना ही है, तो जिसको जहाँ जो चीज़ पहुँचानी है मुझे दे दो, मैं वहाँ पर क्या करूँगा, पहुँचा करके आ जाऊँगा। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है कि it serves the function of transport of nutrients, carbon dioxide, waste products, hormones, metabolic intermediates and etcetera. It also regulate water balance, pH and body temperature in our body. Blood RBCs जो होते हैं वो ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट में हेल्प करते हैं। डब्ल्यूबीसीज क्या करते हैं? स्केवेंजर्स होते हैं, सोल्जर्स होते हैं, बिल्डर्स होते हैं हमारी बॉडी के। प्लेटलेट्स क्या करते हैं? क्लॉटिंग में हेल्प करेंगे, ठीक है। यहाँ पर बेटा ब्लड होता है खत्म। अब अपन फटाक से पढ़ लेते हैं क्या, लिम्फ के बारे में। अब देखो यहाँ पर लिम्फ के बारे में मैं आपको समझाती हूँ। टेंथ में तो वैसे मुझे डिटेल में पढ़ाना ही है, लेकिन अभी पढ़ रहे हैं तो आ जाओ, बात निकली है तो थोड़ी बहुत कर ही लेते हैं चर्चा। देखो होता क्या है बेटा, जैसे कि मान लो कि ये क्या है, एक ब्लड वेसल है, रेड कलर से बनाती हूँ, ठीक है, ये ब्लड वेसल है। अब ब्लड वेसल है तो जाहिर सी बात है इसमें क्या होगा बेटा, ब्लड फ्लो करेगा, ठीक है। तो ये देखो ये बह रहा है इसमें ब्लड, ठीक है, ये है ब्लड। अब कौन सी ब्लड वेसल है ये नहीं बताऊंगी, बस इतना समझ लो कि हाँ ये ब्लड वेसल है और इसके अंदर क्या है, ब्लड है। अब मान लो कि ये क्या है, एक ऑर्गन है, ऑर्गन है, ठीक है। ऑर्गन में क्या है बेटा, tissues हैं, और ये क्या है देखो, tissues के सेल्स हैं, ठीक है भाई। ऑर्गन है बेटा, किसका बनेगा, tissues का ही तो बनेगा ना। और tissues क्या होते हैं, सेल्स के क्लस्टर, गुच्छे, है ना। तो ये देखो ये ऑर्गन है, ये टिश्यू है, और टिश्यू की आपको सेल्स दिख रहे होंगे, ठीक है। अब हुआ क्या बेटा कि ये जो ब्लड है, ये जो ब्लड वेसल है, ये जो ब्लड वेसल है, ये कहाँ आई, ऑर्गन के अंदर आई, ठीक है। ये जो ब्लड वेसल है ना बेटा, ये कहाँ आई, ऑर्गन के अंदर आई। और ऑर्गन के अंदर जब आई तो इसके अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा था उसको देख करके ऑर्गन के जो टिश्यू के जो सेल्स थे उनका जी क्या बोलते हैं, ललचाया, ऑर्गन के अंदर बेटा ब्लड वेसल आई, उसके अंदर ब्लड फ्लो हो रहा था, तो ब्लड को देख करके ऑर्गन के टिश्यू के जो सेल्स थे उनका जो मन है वो ललचाया। क्यों ललचाया? सेल्स ने देखा कि यार ये जो ब्लड फ्लो हो रहा है ना, इसमें तो ऑक्सीजन है, अरे इसमें तो ग्लूकोज भी है, अरे इसमें तो अमीनो एसिड्स भी है, हमें चाहिए, हमें चाहिए। पर एक मजबूरी है। अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि बेटा हमारे बॉडी के जो सेल्स होते हैं वो पूरे टाइम ब्लड से ऐसे नहाए रहते हैं या ब्लड सेल्स के डायरेक्ट कांटेक्ट में आता है, तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। हमारे बॉडी का कोई भी सेल ब्लड के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आता। ब्लड हमेशा ब्लड वेसल्स में ही फ्लो करता है। ब्लड हर तरीके से बहुत हेल्पफुल होता है हमारी बॉडी के लिए, बट वो अपनी कहते हैं ना आ, अपनी वो एक इंडिविजुअलिटी मेंटेन करता है कि ब्लड बोलता है कि नहीं भैया मैं तो ब्लड हूँ तो मैं हमेशा ब्लड वेसल में ही फ्लो करूँगा, मैं बाहर नहीं आऊँगा। तो ये जो सेल्स हैं ये बोलते हैं कि यार ब्लड तुम्हारे अंदर ऑक्सीजन है, तुम्हारे अंदर ग्लूकोज है, तो अब तुम अगर इतनी कृपा करके तुम आए हो ऑर्गन के अंदर तो हमको दे दो ना ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज। तो ब्लड बोलता है कि तुम्हें ज़रूरत है तुम अंदर आकर के ले लो। मतलब ब्लड बोल रहा है सेल्स को कि सेल्स तुम लोग ब्लड वेसल के अंदर आओ और मुझसे ऑक्सीजन ग्लूकोज जो देना है देना, मतलब जो लेना है लेना लो और जो मुझे देना है वो दे दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये जो सेल्स हैं ये बोलेंगे कि भैया हम ऑर्गन के सेल्स हैं, हम ऐसे नहीं आ सकते ब्लड वेसल के अंदर। तो ब्लड वेसल के अंदर जो ब्लड है वो भी बोलेगा कि भैया फिर माफ़ करो, मैं भी ऐसे बाहर नहीं आ सकता। तो होता क्या है बेटा, बीच का रास्ता निकलता है कि ब्लड में से कुछ सामान ब्लड वेसल से बाहर निकल करके कहाँ आ जाता है। ये जो आपको खाली जगह दिख रही है ना tissues के बीच में, इसको अपन इंटरस्टिशियल स्पेसेस बोलते हैं। tissues के बीच में जो बेटा आपको खाली जगह दिख रही है इसे अपन बोलते हैं इंटरस्टिशियल स्पेसेस, ठीक है, इंटरस्टिशियल स्पेसेस। तो बीच का रास्ता निकालना है, क्यों? क्योंकि ना सेल्स जा सकते हैं ब्लड वेसल के अंदर, ना ब्लड वेसल का ब्लड आ सकता है बाहर। तो ये जो एक बीच का रास्ता निकलता है क्या, कि इस ब्लड वेसल में जो ब्लड फ्लो हो रहा है उस ब्लड से कुछ सामान, ब्लड नहीं बेटा, ब्लड का कुछ सामान, कुछ कंपोनेंट्स क्या होते हैं ब्लड वेसल से बाहर निकल करके ये इंटरस्टिशियल स्पेसेस में आ जाते हैं। क्योंकि बेटा कुछ ना कुछ तो बीच का रास्ता निकालना पड़ेगा ना, ऐसे तो सब लोग मुंह फुला करके नहीं बैठ सकते हैं कि भाई हम भी नहीं आ रहे, हम भी नहीं आ रहे, है ना, किसी ना किसी को कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो ब्लड का बेटा होता यह है कि कुछ सामान ब्लड वेसल को जो दीवार है उसकी वो क्रॉस करके कहाँ आ जाता है, ये इंटरस्टिशियल स्पेसेस में आ जाता है। ये देखो कुछ सामान क्या हुआ है ऐसे बाहर निकल करके आ गया है, कुछ सामान ऐसे बाहर निकल करके आ गया है, अब तुम पूछोगे कि मैम क्या सामान निकल करके आ गया है, तो बेटा सबसे पहले जो निकल करके आएगा ना वो होगा प्लाज्मा। सबसे पहले निकल करके आएगा प्लाज्मा। प्लाज्मा में तुमको पता ही है क्या क्या होता है, पानी वगैरह होगा, ठीक है। उसके अलावा आ जाता है ग्लूकोज, उसके अलावा आ जाती है ऑक्सीजन, उसके अलावा थोड़े बहुत अमीनो एसिड्स वगैरह भी कुछ कुछ चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। तो हुआ क्या, जो ब्लड वेसल थी उसमें जो ब्लड फ्लो हो रहा था उसमें से थोड़ा बहुत सामान निकल करके कहाँ आ गया है, ब्लड वेसल को क्रॉस करके इंटरस्टिशियल स्पेसेस में आ गया है। क्या क्या सामान बाहर आया है बेटा यहाँ पर, प्लाज्मा, प्लाज्मा में पानी है, है ना, उसके अलावा ग्लूकोज, ऑक्सीजन, अमीनो एसिड्स, थोड़े बहुत प्रोटीन छोटे छोटे, ठीक है, ये सब चीज़ें बेटा निकल करके बाहर आ गई हैं। अब बार बार तो नहीं बोलेंगे ना सामान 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 की ब्लड का सामान बाहर आ गया, अरे भाई इज्जत दो ना, इसका कुछ नाम तो रखो इस सामान का जो ब्लड वेसल की दीवार को क्रॉस करके कहाँ आ गया है, इंटरस्टिशियल स्पेसेस में आ गया। तो इस पूरे सामान को बेटा अपन बोल देते हैं एक फ्लूइड। कौन सा फ्लूइड? Tissue fluid, क्योंकि टिश्यू के बीच में जो स्पेसेस हैं उन स्पेसेस में आकर के फ्लूइड बैठ गया है, है ना, तो इसलिए नाम क्या पड़ जाता है, टिश्यू फ्लूइड। बेटा फ्लूइड तो हो गई, जाहिर सी बात है, थोड़े बहुत डब्ल्यू बी सीज भी निकल करके बाहर आ जाएंगे, ठीक है। तो कुल मिलाकर के हुआ ये कि जो ब्लड वेसल है उसकी वॉल को क्रॉस करके आ, कुछ सामान ब्लड का बाहर निकल करके आ गया है tissues के बीच में जो स्पेसेस हैं उनमें। क्या क्या सामान निकल करके बाहर आया आपके सामने लिख दिया। इस सामान को अपन इज्जत से क्या बोलते हैं, टिश्यू फ्लूइड। तो बेटा अल्टीमेटली यहाँ पर क्या हुआ है, टिश्यू फ्लूइड आ गया है। अब क्या होगा, टिश्यू फ्लूइड में जो ऑक्सीजन होगी वो आ जाएगी कहाँ, सेल्स के अंदर, क्योंकि भाई ये जो सेल्स इनको क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए थी, ग्लूकोज चाहिए था। तो बेटा ये जो टिश्यू फ्लूइड आया है बाहर, है ये जो टिश्यू फ्लूइड आया ना बाहर, इसमें है ना ऑक्सीजन, इसमें है ना ग्लूकोज। तो अब क्या होगा, वही हाई कॉन्सेंट्रेशन रीजन से लो कॉन्सेंट्रेशन रीजन की तरफ क्या होगा बेटा, डिफ्यूजन के थ्रू टिश्यू फ्लूइड से जो ऑक्सीजन है, अरे ये क्या हुआ, हाँ, टिश्यू फ्लूइड में जो ऑक्सीजन है वो आ जाएगी कहाँ, सेल्स के अंदर, और टिश्यू फ्लूइड में जो ग्लूकोज है वो भी कहाँ आ जाएगा, सेल्स के अंदर। भाई चीज़ों का एक्सचेंज हो रहा है ना, high concentration to low concentration. भाई सेल्स के अंदर ना ग्लूकोज है ना ऑक्सीजन है, सेल्स के बाहर जो टिश्यू फ्लूइड है उसमें ऑक्सीजन भी है और ग्लूकोज भी है। तो ग्लूकोज एंड ऑक्सीजन दोनों ही क्या होगा, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन में आ जाएंगे, यानी कि बाहर से सेल्स के अंदर आ जाएंगे। तो सेल्स को यही चाहिए था कि उनको ग्लूकोज मिल जाए, उनको ऑक्सीजन मिल जाए, तो ऑक्सीजन भी आ गई और क्या बोलते हैं, ग्लूकोज भी आ गया। लेकिन इस चक्कर में क्या होता है बेटा, आपको पता है कि सेलुलर रेस्पिरेशन होता है। सेल्स क्या करते हैं, ऑक्सीजन को लेकर के, ग्लूकोज को लेकर के तोड़ते ताड़ते हैं, एनर्जी बनाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं। यानी कि ये जो सेल्स है ना बेटा, ये अपने अंदर लेकर के बैठे हुए हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड, ये अपने अंदर लेकर के बेटा क्या बैठे हुए हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेकर के बैठे हैं, जिसको बाहर निकालना ज़रूरी है। तो अब ये कार्बन डाइऑक्साइड भी क्या होगा बेटा, ये सेल्स से बाहर आ जाएगी, कहाँ आ जाएगी, टिश्यू फ्लूइड में ही आ जाएगी। इतने चंट होते हैं ये सेल्स कि टिश्यू फ्लूइड से ऑक्सीजन ले लेंगे, ग्लूकोज भी ले लेंगे और बदले में दे देंगे क्या, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से क्या हुआ बेटा, टिश्यू फ्लूइड और जो ऑर्गन के जो सेल्स थे उनके बीच में सब्सटेंसेस का एक्सचेंज हो गया। हो गया एक्सचेंज। अब क्या होगा, ये टिश्यू फ्लूइड बेटा वापस से क्या होगा, ब्लड वेसल में एंटर कर जाएगा। भाई बाहर निकला था टिश्यू फ्लूइड, लेकिन जिंदगी भर बाहर थोड़ी ना रहेगा कि तुम सोचोगे कि मैम ये ऑर्गन है, ये ब्लड वेसल आ रही है ऑर्गन के अंदर, ब्लड वेसल में ये ब्लड फ्लो हो रहा है, तो लगातार क्या होगा, ब्लड का सामान निकल निकल करके ऑर्गन के अंदर जाएगा, टिश्यू फ्लूइड बन जाएगा। तो बेटा ऐसे तो क्या होगा, ऐसे तो फिर ऑर्गन जो है वो तो आ, मतलब फूल फूल के फट जाएगा, बस्ट हो जाएगा। क्यों? दिमाग लगाओ ना कि लगातार ब्लड सप्लाई आती जा रही है, टिश्यू फ्लूइड बनता जा रहा है, इकट्ठा होता जा रहा है, तो फिर ऑर्गन के अंदर तो बेटा टिश्यू फ्लूइड इकट्ठा हो, होते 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 तो फट जाएगा। ऐसा ना हो, इसीलिए जब ये सब्सटेंसेस का एक्सचेंज हो जाता है उसके बाद में ये टिश्यू फ्लूइड क्या होता है बेटा, ये टिश्यू फ्लूइड वापस से लौट जाता है ब्लड वेसल के अंदर। तो रिटर्न लिख दूं मैं, रिटर्न ऑफ क्या बोलते हैं उसको, टिश्यू फ्लूइड कहाँ, ब्लड वेसल में, क्योंकि मैंने पहले ही कहा था कि पूरा का पूरा बेटा ब्लड बाहर नहीं आएगा, ब्लड का कुछ सामान बाहर आएगा, है ना। बाकी जो ब्लड है वो तो बह ही रहा था, बाकी जो ब्लड है बेटा वो तो बह ही रहा था, लाइक दिस, लाइक दिस, ठीक है। और फिर जहां ये एक्सचेंज हो गया सब्सटेंसेस का, टिश्यू फ्लूइड और ऑक्सीजन ये सेल्स के बीच में, तो जो टिश्यू फ्लूइड बना है वो भी कहाँ आ जाएगा बेटा, दोबारा से ब्लड वेसल के अंदर आ जाएगा और ऑक्सीजन के साथ दोबारा से ब्लड के ब्लड वेसल के अंदर आ जाएगा और जाकर के ब्लड के साथ मिक्स हो जाएगा, लाइक दिस, ठीक है। अब होता यह है बेटा कि कुछ, जैसे कि मान लो कि 100 ml यहाँ पर एक बार में टिश्यू फ्लूइड बना, ठीक है, 100 ml एक बार में टिश्यू फ्लूइड बना, तो 100 में से क्या होता है, करीब 80 ml जो टिश्यू फ्लूइड है वो तो वापस हो जाता है रिटर्न हो जाता है कहाँ, ब्लड वेसल में। जो रिमेनिंग 20% टिश्यू फ्लूइड है वो बोलता है कि मैंने नहीं जाना, वो बोलता है कि मैंने नहीं जाना, वो जिद पकड़ के बैठ जाता है कि मैंने नहीं जाना। भाई हुआ क्या था, ये टिश्यू फ्लूइड बेटा आप खुद बताओ ये बना क्यों था? क्योंकि ब्लड और सेल्स के बीच में कभी ऐसा ऐसा कभी कोई डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं बनता है, लेकिन सब्सटेंसेस का एक्सचेंज होना था बिटवीन ब्लड एंड सेल्स, इसीलिए कुछ सामान बाहर आया, टिश्यू फ्लूइड बना और टिश्यू फ्लूइड और सेल्स के बीच में क्या हुआ, सब्सटेंसेस का एक्सचेंज हुआ। अब अगर सब्सटेंसेस का एक्सचेंज होने के लिए टिश्यू फ्लूइड बना था तो फिर एक्सचेंज होने के बाद में कायदा क्या कहता है, एक्सचेंज होने के बाद में कायदा ये बोलता है कि टिश्यू फ्लूइड को वापस से ब्लड वेसल में चले जाना चाहिए और ब्लड में जाकर के मिक्स हो जाना चाहिए, और होता भी है। 100 में से 80 एम एल क्या होता है, लौट भी जाता है, लेकिन जो रिमेनिंग 20% है बेटा टिश्यू फ्लूइड, वो बोलता है कि मैं नहीं जाऊंगा चाहे जो हो जाए। तो बेटा दिक्कत हो जाएगी इस तरीके से। तो क्यों? क्योंकि लगातार ब्लड आता जा रहा है, टिश्यू फ्लूइड बनता जा रहा है, 80% जो है वो लौट रहा है, लेकिन 20% क्या हो रहा है, टिश्यू फ्लूइड हर बार ऑर्गन के अंदर ही आकर के क्या हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है। तो बेटा ऐसे तो ऑर्गन फट जाएगा भरते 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 भरते। इसलिए अब इसको जो जो ढीठ टिश्यू फ्लूइड है जो वापस नहीं जा रहा है ब्लड वेसल में, इसको ठिकाने लगाने के लिए क्या होता है बेटा, एक दूसरी वेसल आती है, एक दूसरी वेसल आती है, मैं उसको ब्लड वेसल नहीं बोल रही हूँ बेटा, वो दूसरी वेसल आती है और फिर इस दूसरी वेसल में हम बोलते हैं कि भैया अब तुम जो है तुम ये दूसरे रास्ते पे चले जाओ, क्योंकि ये जो टिश्यू फ्लूइड है बेटा ये 20 ml वाला, ये ब्लड वेसल में तो जा नहीं रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं तो भेजना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक और हम क्या करते हैं, रास्ते का इंतजाम करते हैं, मतलब कि एक और वेसल का हम इस, इस आ, क्या बोलते हैं उसको, इंतजाम करते हैं, और उस वेसल में हम बोलते हैं कि बेटा अब तुम जो है ना तुम शांति से यहाँ पर निकल लो। तो अब टिश्यू फ्लूइड जो इस वेसल में आया है बेटा उसे हम बोलते हैं लिम्फ, और ये जिस वेसल में आया है उस वेसल को अपन बोल देंगे क्या, लिम्फ वेसल। भाई जिस वेसल में ब्लड फ्लो करेगा उसको अपन ब्लड वेसल बोलेंगे, जिस वेसल में, जिस रास्ते में लिम्फ फ्लो करेगा उसको अपन क्या बोलेंगे, लिम्फ वेसल ही तो बोलेंगे ना। तो वो टिश्यू फ्लूइड जो वापस से ब्लड वेसल में ना जा करके ऑर्गन से दूसरी वेसल में आ जाता है उसे अपन बोलते हैं लिम्फ, और जिस वेसल में आता है उसको अपन क्या बोलते हैं, लिम्फ वेसल बोलते हैं। ठीक है, ये लिम्फ वेसल बेटा अल्टीमेटली पता है क्या होता है, ये अल्टीमेटली जाकर के ब्लड में ही, ब्लड वेसल में ही ओपन होती है।
तो आप बोलोगे कि मैम ये क्या नाटक लगा के रखा है, अच्छा खासा यहाँ से ब्लड आया था, ब्लड वेसल जा रही थी, टिश्यू फ्लूइड बना, सब्सटेंसेस का एक्सचेंज हुआ है, पूरा का पूरा टिश्यू फ्लूइड क्या होना था कायदे से तो ब्लड वेसल में लौट जाना चाहिए था, लेकिन 100 में से 80 एम एल ही लौटा, 20 एम एल यहीं पर भरा रह गया ऑर्गन में। तो उसको हटाने के लिए ऑर्गन से क्या हुआ, एक नया रास्ता, एक नई ट्यूब बनाई गई जिसको अपन ने बोला क्या, लिम्फ वेसल। और उस वेसल में जो ये टिश्यू फ्लूइड आया तो अपन उसको क्या बोल दिया, लिम्फ बोल दिया। और अब आप बोल रहे हो कि अल्टीमेटली ये जो लिम्फ वेसल है वो ब्लड वेसल में ही जाकर के ओपन होती है, मतलब कि इस लिम्फ वेसल में जो लिम्फ फ्लो होता है वो अल्टीमेटली ब्लड में ही जाकर के मिक्स होगा। Exactly exactly. तो आप बोलोगे कि मैम फिर ये अलग रास्ता बनाया ही क्यों था, ये मुक्का मार करके 20 एम एल को भी क्या करते, यहीं भेज देते ना ब्लड वेसल में। ये अलग रास्ता बनाने का क्या मकसद था? ये अलग रास्ता बनाने का बेटा मकसद ये था कि लिम्फ वेसल में क्या होते हैं, बीच बीच में होते हैं लिम्फ नोड्स। क्या होते हैं, लिम्फ नोड्स होते हैं। और इन लिम्फ नोड्स में पता है क्या होते हैं, इनमें होते हैं लिम्फोसाइट्स, यानी कि डब्ल्यूबीसीज। जैसे कि लिम्फ वेसल जा रही है उसमें क्या है, लिम्फ जा रहा है, और बीच में क्या होंगे, लिम्फ नोड्स होंगे, चेक पॉइंट बोल लो। और लिम्फ नोड्स में जैसे कि वो नहीं कि देश में जो है मतलब किसी शहर में चोरी हो गई है, किडनैपिंग हो गई है, मर्डर हो गया है, तो पुलिस वाले क्या करते हैं, चोर को और जो भी क्रिमिनल है उसको पकड़ने के लिए क्या करते हैं, नाकाबंदी करते हैं कि नहीं करते हैं। जैसे कि लंबी सड़क है, लंबी सड़क है तो यहाँ पर बीच बीच में क्या करते हैं, चेक पॉइंट बना लेते हैं कि जैसे ही जो है ना क्रिमिनल की गाड़ी निकलेगी उसको वहीं पर क्या करेंगे, धर दबोचेंगे। वैसे ही बेटा यहाँ पर भी क्या होता है, लिम्फ नोड्स होते हैं। इन लिम्फ नोड्स में होते हैं डब्ल्यूबीसीज, और डब्ल्यूबीसीज आपको पता है क्या करते हैं, पैथोजेंस पे अटैक करते हैं, बॉडी को डिफेंस मैकेनिज्म जो है प्रोवाइड करते हैं। तो जैसे ही लिम्फ वेसल का लिम्फ जाएगा कहाँ, इन लिम्फ नोड्स में, लिम्फ की क्वालिटी को डब्ल्यूबीसीज जो लिम्फ नोड्स में बैठे हुए हैं ना बेटा, वो डब्ल्यूबीसीज चेक करेंगे। भाई अल्टीमेटली क्या है, लिम्फ जो है ब्लड में ही जाके मतलब मिक्स होना है, तो इस लिम्फ की क्वालिटी को चेक करने के लिए क्या होते हैं, लिम्फ नोड्स होते हैं, क्योंकि लिम्फ नोड्स में होते हैं डब्ल्यूबीसीज। तो जैसे कि मान लो मैं कौन हूँ, डब्ल्यूबीसी हूँ, मैं कहाँ हूँ, लिम्फ नोड में हूँ। जैसे यहाँ से लिम्फ आएगा मैं देखूंगी कि अरे कुछ गड़बड़ तो नहीं है, कुछ पैथोजन तो नहीं है, अगर होगा तो मैं उसको वहीं के वहीं मार डालूंगी और बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है उसको मैं अलर्ट कर दूंगी कि देखो भैया लिम्फ में जो है ना मुझे गड़बड़ दिखी थी, अलर्ट हो जाओ। और अगर गड़बड़ कुछ नहीं दिखी तो मैं क्या करूंगी, लिम्फ को जाने दूंगी। तो बेटा डिफेंस के लिए ही, लिम्फ की क्वालिटी को चेक करने के लिए होते हैं क्या, लिम्फ नोड्स।
तो ये है बेटा लिम्फ की कहानी। The lymph is a colourless fluid होता है that acts as a middle man for transport of materials between blood and tissue cells. कि टिश्यू के सेल्स और ब्लड के बीच में सब्सटेंसेस का जो एक्सचेंज होना है उसके लिए मिडिल मैन की तरह कौन काम करता है, लिम्फ, है ना। क्योंकि बुक क्या लिखती है कभी-कभी कि जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है ना बेटा, इसी को अपन क्या बोल देते हैं, लिम्फ बोल देते हैं। हालांकि वो अलग-अलग चीज़, मतलब ये समझ लो कि हाँ इंटरस्टिशियल फ्लूइड अलग है और टिश्यू फ्लूइड अलग है। अ, ये लिम्फ अल, क्या बोला मैंने, अ, ये जो टिश्यू फ्लूइड है, ये जो टिश्यू फ्लूइड है, ठीक है, ये अलग है और लिम्फ अलग है। लेकिन नाइन्थ के लेवल पर, इनफैक्ट टेंथ के भी लेवल पर ये पढ़ाया जाता है कि नहीं, टिश्यू फ्लूइड और लिम्फ एक ही बात है। और इसीलिए यहाँ पर लिखा है कि टिश्यू फ्लूइड और क्या बोलते हैं, अ, नहीं, अ, अरे क्या था वो, हाँ, ब्लड और टिश्यू के सेल्स के बीच में एक्सचेंज के लिए मिडिल मैन की तरह काम करता है। प्लाज्मा होते हैं और डब्ल्यू बी सीज होते हैं, ठीक है। The lymph is filtered out of the blood capillaries but differs from the blood and lacking RBCs नहीं होते, प्लेटलेट्स नहीं होते और प्लाज्मा प्रोटीन्स भी नहीं होते हैं, ठीक है। लिम्फ का काम क्या होता है, इन्फेक्शन वगैरह से प्रोटेक्ट करना। उसके अलावा बेटा जो भी अपन खाना खाते हैं उस खाने में जितने भी फैट्स होते हैं ना, वो फैट्स लिम्फ के थ्रू ही क्या करते हैं, बॉडी में ट्रैवल करते हैं, ठीक है। So lymph carry digested and absorbed fats from intestine and drains excess fluid from the extracellular spaces back into the blood. कि एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेसेस में जो फ्लूइड भर रहा है उसको दोबारा से ब्लड में डालने का काम किसका होता है, लिम्फ का ही होता है, ठीक है। सो, बेटा that's all about connective tissue. आज के सेशन में हमने Connective Tissue पूरा कंप्लीट कर लिया है और Connective Tissue को करने के बाद animal tissues का टॉपिक होता है पूरा कंप्लीट। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में और अगले सेशन में हम क्या करेंगे, कुछ और एक नया बेहतरीन मतलब टॉपिक बचा हुआ है प्लांट टिश्यू से रिलेटेड, वो और पढ़ाना है मुझे। इसके बाद में आपका चैप्टर हो जाएगा फिनिश, यानी कि नाइन्थ Biology आपकी हो जाएगी फिनिश। तो अब हम मिलते हैं अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए keep learning with definitesuccess pathshala. Bye bye, have a great day.